गुड इवनिंग बच्चों। हाँ तो अब इस आखिरी टाइम में आपका थोड़ा सा जो आज टेस्ट हुआ है ऑनलाइन उसका रिवाइ हम लोग डिस्कस कर रहे हैं। तो लास्ट पॉइंट भी आप लोग देख लीजिए, कुछ हो सकता है मिल ही जाए। तो स्टार्ट करते हैं और सबसे पहले स्टार्ट करते हैं सर का जो यहाँ पर मिशन है कि डा-, अब पढ़ने का अधिकार सबको और डॉक्टर बनने का अधिकार सबको। तो उसी के तहत हम लोगों ने जो टेस्ट कराया है उसी का डिस्कस हो रहा है। ऑनलाइन टेस्ट हुआ था। तो स्टार्ट करते हैं क्वेश्चन नंबर वन से, क्योंकि टाइम बहुत ही कम है। तो जल्दी जल्दी देखिए और जो आपको डाउट होगा वो कमेंट करिएगा। A concave mirror of focal length. अब देखो क्वेश्चन कॉन्केव मिरर का है तो सबसे पहले इंपॉर्टेंट बात क्या है कि कॉन्केव मिरर की फोकल लेंथ नेगेटिव होती है, ये सबसे इंपॉर्टेंट बात। And focal length F produce an image P time size of object if the image is real. अच्छा, क्वेश्चन में अगर इमेज रियल है तो रियल हमें, रियल इमेज हमेशा इन्वर्टेड बनता है, ये भी बात याद रखना है, रियल इन्वर्टेड बनेगा, ठीक है। Then the distance of object from the mirror, हमें यू की वैल्यू फाइंड करना है, मिरर से कितना होता है। मैग्निफिकेशन की वैल्यू क्वेश्चन में पी टाइम्स है, तो यहाँ पर जो मैग्निफिकेशन मिरर में पढ़ते हैं वो होता है हमारा माइनस बी बाई यू, और फोकल लेंथ का इससे अगर हम लोग लिखें तो minus F upon U minus F, ये फार्मूला होता है मिरर में। अब जल्दी से इसी वैल्यू पे रख दें। यहाँ पर जो मैग्निफिकेशन है पी टाइम है, तो इसको हम लोग, और इन्वर्टेड है तो मतलब निगेटिव में लिखेंगे माइनस का पी, और यहाँ माइनस एफ। फोकल लेंथ देखो ध्यान से, कॉन्केव मिरर की फोकल लेंथ एफ है तो माइनस एफ हो जाएगी, ठीक है, upon U minus F, U minus F, U की वैल्यू क्वेश्चन में निकालनी है, और माइनस एफ यहाँ पर हम लोग रखेंगे, तो माइनस एफ यहाँ पर और माइनस माइनस हो जाएगा प्लस, ठीक। अब देखो ध्यान से, यहाँ पर ये जो माइनस है, ये माइनस यहाँ पर इससे कट जाएगा और इसका माइनस माइनस मिलके प्लस होगा, तो यहाँ प्लस हो जाएगा, ये फोकल लेंथ प्लस में आ जाएगी क्योंकि ये निगेटिव रखे, निगेटिव में प्लस। चलो अब सॉल्व करते हैं इसको, इधर क्रॉस मल्टीप्लिकेशन करते हैं तो ये वैल्यू आ जाएगी हमारी माइनस का पी यू माइनस का पी एफ बराबर एफ, ठीक है। यू की वैल्यू निकालना है तो इसको यहीं रहने दें, पी एफ इधर चला जाएगा, जुड़ जाएगा, तो माइनस पी यू बराबर हो जाएगा एफ प्लस पी एफ, ठीक है। यू की वैल्यू क्वेश्चन में निकालना है, चलो यहाँ से एफ अगर हम लोग कॉमन ले लें तो वन प्लस पी और डिवाइडेड बाई क्या हो जाएगा, अगर हम लोग यू को देखें माइनस पी, ठीक है, अब जरा ध्यान देखो, यू की वैल्यू निगेटिव होती है, इसलिए आंसर में हम लोग का निगेटिव आ रहा है, तो आंसर क्या होगा, F one plus P upon P, यानी चौथा ऑप्शन यहाँ करेक्ट होगा। तो फर्स्ट में फोर्थ ऑप्शन यहाँ पर करेक्ट होगा। दूसरा क्वेश्चन था यहाँ पर, आ, 64 चार्ज। देखो ड्रॉप के जब भी क्वेश्चन हो, अगर क्वेश्चन में एन ड्रॉप है और वो मिल के एक बड़ी ड्रॉप बनाएँगे, एन ड्रॉप है मिल के एक बड़ी ड्रॉप बना रहे हैं जिसका रेडियस कैपिटल आर है, तो हमेशा ध्यान रखेंगे जो चार्ज होता है बड़े ड्रॉप का जो चार्ज होता है वो एन टाइम्स होता है क्यू के, जो यहाँ पर कैपेसिटेंस होता है सिग्मा आर ई सी कई बार बता चुके हैं, ये जो होता है एन की पावर वन बाई थ्री टाइम्स होता है, और जबकि वी जो होता है वो एन के पावर टू बाई थ्री होता है, और जबकि यू जो होता है वो एन की पावर फाइव बाई थ्री टाइम्स होता है। तो बस इस पर ध्यान रखेंगे। हमको क्वेश्चन में किसकी वैल्यू निकालना है, पोटेंशियल की। अब डायरेक्ट यूज करते हैं, पोटेंशियल की जो वैल्यू आती है वी बराबर वो होता है एन का power two by three V. ठीक है, वैल्यू रख देते हैं यहाँ पर, एन की वैल्यू क्वेश्चन में 64 है, तो 64 two by three into V, और ये 64 का टू वन बाई थ्री करेंगे तो ये फोर, फोर का स्क्वायर करेंगे 16, तो 16 भी इसका करेक्ट आंसर होगा। तो 16 भी यहाँ पर करेक्ट आंसर आएगा सेकंड। अगला क्वेश्चन है 3, motor vehicle moves such that velocity is a linear function of time, velocity directly proportional to T है, तो बताओ वी और टी का ग्राफ कैसा बनेगा, स्ट्रेट लाइन। तो वी और टी का ग्राफ स्ट्रेट लाइन बनेगा। अब क्वेश्चन में बताना है एक्सेलेरेशन और टाइम में क्या रिलेशन होगा। हमको मालूम है D B by D T करेंगे तो इसका एक पावर कम हो जाएगा, तो यानी एक्सेलेरेशन का जो वैल्यू आएगा टी की पावर जीरो, यानी एक्सेलेरेशन टाइम के इंडिपेंडेंट होगा। अगर हम लोग ग्राफ टाइम के लिए बनाएँ तो एक्सेलेरेशन टाइम पे डिपेंड नहीं करेगा, तो टाइम पे डिपेंड नहीं करेगा मतलब यहाँ पर एक्सेलेरेशन कांस्टेंट होगा, तो ग्राफ ऐसा बनेगा। तो दोनों स्ट्रेट लाइन बनेगा, एक ऐसा ओरिजिन का होगा, एक जो है पैरेलल टू एक्स एक्सिस होगा, स्ट्रेट लाइन ग्राफ दोनों में आएगा। तो आंसर हो जाएगा पहला। चौथा क्वेश्चन में radius of curvature of equiconvex lens और पॉइंट टू मीटर है, तो बताओ भाई इक्वी कॉन्वेक्स लेंस में फोकल लेंथ का फार्मूला हम लोग क्या पढ़ते हैं, एफ इक्वल टू होता है हमारा R upon two mu minus one. और हमने बताया था अगर यहाँ पर रिफ्रैक्टिव इंडेक्स 1.5 हो, रिफ्रैक्टिव इंडेक्स अगर 1.5 रखेंगे तो एफ की वैल्यू आर के बराबर हो जाएगी। क्वेश्चन में आर की वैल्यू 0.2 मीटर है, 0.2 मीटर को हम लोग बदले तो ये 20 सेंटीमीटर, यानी जो इक्वी कॉन्वेक्स लेंस है उसकी जो फोकल लेंथ है वो हमारी 20 सेंटीमीटर की है, ठीक है ना। अब ऐसे दो लेंस को क्या कर दिया गया, मिलाना है और उनके बीच की दूरी कितना है 0.2 मीटर, यानी 20 सेंटीमीटर दूरी पे रखना है। तो कंबाइंड की फोकल लेंथ क्या होगा, फार्मूला होता है one upon F equal to one upon F one plus one upon F two minus D upon F one F two. ये फार्मूला होता है, वैल्यू रखते हैं। एफ वन यानी ये दोनों वैल्यू सेम है तो one upon twenty, one upon twenty minus D की value point two metre, point two मतलब twenty centimetre, F one F two की वैल्यू ट्वेंटी है और ट्वेंटी है, तो ट्वेंटी से एक ट्वेंटी कट गया, वन अपॉन ट्वेंटी और वन अपॉन ट्वेंटी ये वैल्यू इससे कैंसिल हो गई, तो वन अपॉन ट्वेंटी आई, यानी फोकल लेंथ ट्वेंटी सेंटीमीटर होगी। पहला आंसर इसका आ जाएगा फर्स्ट, ठीक है। कई बार हम लोगों ने ये क्वेश्चन कर चुके हैं। Question number five, stone of mass four kilogram is whirled in a horizontal circle. देखो स्टोन को हॉरिजॉन्टल सर्किल में अगर घुमाएँ तो उसमें जो टेंशन होता है वो M B square by R या एल लिखें या एम आर ओमेगा स्क्वायर के बराबर होता है। अब क्वेश्चन में क्या दे रखा है, मैक्सिमम टेंशन इस पे फोर न्यूटन है तो टेंशन की वैल्यू फोर कर दें। मैक्सिमम स्पीड बताना हो मीटर पर सेकंड यानी M B square by R लगाएँगे, एम की वैल्यू फोर और वेलोसिटी की वैल्यू क्वेश्चन में निकालनी है, और यहाँ पर जो आर है वो है 169 मीटर, फोर से फोर कैंसिल हो गया तो यहाँ पर जो वेलोसिटी का स्क्वायर आया वो 169 आया, यानी वेलोसिटी 13 हो गया, तो यहाँ पर 13 मीटर पर सेकंड इसका आंसर होगा फोर फाइव में second. Question number six, the incident photon involve in the photo electric effect experiment. जो फोटोन यहाँ पे आते हैं तो उन फोटोनों का होता क्या है, इस पे जब पढ़ते हैं किसी मेटल सरफेस पे तो ये तो इलेक्ट्रॉन को यहाँ से निकालते हैं, तो इन फोटोन का होता क्या है बताओ भाई। यहाँ फोटोन ये इंसिडेंट एनर्जी से अगर गिरते हैं, वर्क फंक्शन फाई हो, तो इन फोटोन का क्या होता है, ये डिसअपियर हो जाते हैं और कंप्लीटली डिसअपियर हो जाते हैं। तो जब यहाँ पर इंसिडेंट होते हैं इससे तो ये अपनी एनर्जी इसको देते हैं, ये बाहर निकल जाता है और जो फोटोन होते हैं वो कंप्लीटली डिसअपियर होंगे। तो सिक्स में जो आंसर होगा वो होगा हम लोग का पहला आंसर होगा, फर्स्ट ऑप्शन करेक्ट होगा, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन है question number seven, the number of silicon atom per metre cube is. देखो सिलिकॉन का जो नंबर है वो दे रखा है फाइव इंटू टेन की पावर ट्वेंटी एट। अब इस डोप सेवेंटली विद, इसमें डोपिंग की जा रही है, फाइव इंटू टेन की पावर ट्वेंटी एटम आर्सेनिक इसमें मिला रहे हैं और फाइव इंटू टेन की power twenty metre cube atom of indium. तो आर्सेनिक इंडियम दोनों मिला रहे हैं। बताओ आर्सेनिक जो है किस ग्रुप का है, इंडियम किस ग्रुप का है? तो ये तो, ये तो हमारा नाइट्रोजन फैमिली का है यानी फिफ्टींथ ग्रुप का है, और जो आर इंडियम है वो हमारा थर्टीन ग्रुप का है, ठीक है ना। तो नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन निकालने के लिए इन दोनों को हम लोग घटा लें तो नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन देखो कितना है, इसका जो है फाइव इंटू टेन की पावर ट्वेंटी टू और इसका है फाइव इंटू टेन की पावर ट्वेंटी, तो इसको घटाएंगे तो फाइव इंटू टेन की power twenty two minus five into ten की पावर ट्वेंटी। इसको ऐसे भी लिख सकते हैं फाइव इंटू टेन की power twenty two minus point zero five into ten की पावर ट्वेंटी टू। अब घटाएंगे तो फाइव में से पॉइंट जीरो फाइव गया तो four point nine five into ten की पावर ट्वेंटी टू, ये आ जाएगा हमारा इलेक्ट्रॉन का number four point nine five into ten की पावर ट्वेंटी टू, ठीक है। अब क्वेश्चन में हमें निकालना है क्या, number of electron and hole. अब होल का नंबर क्या होगा, देखो ये तो हमको मालूम है नंबर ऑफ होल क्या होगा, एन आई स्क्वायर अपान क्या होगा, N E. N I square initial number दे रखा है ये, तो वन पॉइंट फाइव इंटू टेन की पावर सिक्सटीन इसका स्क्वायर करना है और एन आई एन ई से डिवाइड करना है। एन ई का नंबर हम लोगों का फोर पॉइंट नाइन आया था इंटू टेन की पावर ट्वेंटी टू। आंसर इसमें जो आएगा हमारा वो फोर्थ ऑप्शन आएगा, तो फोर्थ ऑप्शन यहाँ पर करेक्ट आंसर होगा, ठीक है ना। और एन टाइप होगा क्योंकि इलेक्ट्रॉन का नंबर यहाँ पर ज़्यादा है, तो आंसर जो आ जाएगा वो हमारा फोर्थ ऑप्शन यहाँ पर करेक्ट होगा, ठीक है ना। चलिए अगला क्वेश्चन जो है, what will be the input A and B for Boolean expression. अब यहाँ पर हमको रखना है तो इसमें सारी वैल्यू रख के चेक कर लेते हैं। अगर हम लोग यहाँ पर जीरो जीरो रखें, जीरो जीरो रखेंगे तो बताओ भाई ए की जगह जीरो रखें और प्लस का मतलब होता है आर और उस पर लगा देंगे नॉट, तो ये देखो ये गेट क्या है, ए प्लस बी क्या लिखेंगे बताओ भाई। अगर ये ऐसा लिखा जाए इसके ऊपर नॉट का मतलब हुआ क्या कि यहाँ पर अगर जो वैल्यू आई है, जैसे इसको अगर हम लोग जीरो ले लें, पहले चेक कर लेते हैं, जीरो ले लें, बी को जीरो ले लें, तो जीरो जीरो का जीरो और इसका नॉट लेंगे तो ये वैल्यू वन आ जाएगी, ठीक है ना। इसी तरह सारी वैल्यू हम लोग यहाँ पे रख के चेक करेंगे तो आंसर जो आएगा वो हमारा थर्ड आएगा। तो यहाँ पर हमें वन के बराबर लाना है, तो वन कब आएगा, जब इसकी वैल्यू हम लोग देखो इसको जीरो जीरो रखेंगे तो ये वैल्यू क्या आ जाएगी, जीरो जीरो की वन आ गई। अब यहाँ पर देखो रखें, हाँ, यहाँ पर अगर हम लोग ए डॉट बी है और इसको नॉट लगा दिया, इसकी वैल्यू जीरो रखें, इसकी वैल्यू जीरो रखें, तो जीरो जीरो का ये एंड हो गया, तो जीरो जीरो का एंड में क्या आता है जीरो, और इसका नॉट लग गया मतलब ये वन हो गया, तो और वन डॉट वन का मतलब वन हो गया। तो अगर हम इसमें ए और बी की वैल्यू रख के देखें तो ए की वैल्यू जीरो बी की वैल्यू जीरो रख के देखें तो हमारा आउटपुट वन आएगा, तो इसका मतलब ये वाला आंसर सही होगा थर्ड। तो वैल्यू रख के देख लेते हैं। चलिए अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर नाइन।
What is the ratio of forward and reverse resistance, तो इसको याद रखना है, जो फॉरवर्ड बायसिंग में रेजिस्टेंस होता है मिनिमम होता है लगभग टेन ओम के बराबर, और बैकवर्ड या रिवर्स में जो रेजिस्टेंस होता है वो लगभग टेन की पावर फाइव ओम के बराबर होता है। रेशियो लेंगे, किसका पूछा गया है, ratio of forward and reverse bias, तो टेन अपान टेन की पावर फाइव, तो ये माइनस फाइव ऊपर जाएगा, टेन की पावर माइनस फोर, तो टेन की power minus four is to one का रेशियो आएगा। तो नाइन्थ में जो आंसर आएगा वो पहला आ जाएगा। अगला क्वेश्चन है question number ten, in common base circuit. देखो भाई कॉमन बेस सर्किट है, मतलब कॉमन बेस में हमको मालूम है कि यहाँ पर करंट गेन अल्फा लिखा जाता है, और जो करंट गेन की वैल्यू पॉइंट नाइन सिक्स है, अगर ये वैल्यू हमको पता है तो हम बीटा भी निकाल सकते हैं। बीटा बराबर होता है alpha upon one minus alpha, और बीटा की जो वैल्यू होती है वो delta I C upon delta I B होती है, ठीक है ना। अब जरा ध्यान से देखो, क्वेश्चन में निकालना है इमीटर करंट। इमीटर करंट निकालने के लिए हमको आई ई चाहिए, तो आई ई बराबर होता है आई सी प्लस आई बी। तो पहले हम लोग आई सी निकालें, तो आई सी निकाल के आई बी जोड़ दें। चलो यहाँ से सॉल्व करते हैं, तो यहाँ से बीटा की वैल्यू निकालें, तो अल्फा की value point nine six, one minus alpha, alpha की वैल्यू पॉइंट नाइन सिक्स बराबर क्या लिखोगे, डेल्टा आई सी। आई सी हमको नहीं पता है तो डेल्टा आई सी ऐसे रहने दें, आई बी हमें पता है। बेस करंट यहाँ पर दे रखा है, ये 60 मिली की जगह माइक्रो होना चाहिए था, 60 माइक्रो एम्पियर, तो ये हो गया हमारा 60 माइक्रो एम्पियर का मतलब 10 की, चलो 60 माइक्रो एम्पियर, ठीक ना, ये है। तो यहाँ से हम लोग सॉल्व करेंगे तो पॉइंट नाइन सिक्स और ये पॉइंट जीरो फोर ये हो जाएगा। तो इसको सॉल्व करेंगे तो ये वैल्यू हमारे पास कितनी आ गई, देखो ध्यान से, point nine six divided by ये हो गया पॉइंट जीरो फोर, पॉइंट से पॉइंट कैंसिल, चार ट्वेंटी फोर, तो ये हमारी वैल्यू आ गई। अब ट्वेंटी फोर, तो डेल्टा आई सी की वैल्यू हमारी आ गई twenty four into sixty micro ampere, ठीक है। इसको सॉल्व करेंगे, इतना आ गया, और ये माइक्रो में आएगा, अगर इसको टेन की पावर माइनस सिक्स लिखें तो अगर वन पॉइंट फोर लिखें तो ये वैल्यू हमारी आ गई टेन की पावर माइनस थ्री, ये माइक्रो में आई थी, तो ये वैल्यू हमारी one point four four milli ampere ये आ गई हमारी किसकी वैल्यू, आईसी की वैल्यू, ठीक है ना। अब हमको आईई की वैल्यू निकालना है, तो आईसी में ये जोड़ दें, आईसी की value one point four milli ampere plus IB की वैल्यू सिक्सटी माइक्रो है। सिक्सटी माइक्रो को हम लोग कैसे लिख सकते हैं, सिक्सटी माइक्रो का मतलब हुआ टेन की पावर माइनस सिक्स, तो इसमें अगर हम इसको ऐसे लिखें point zero six zero ten की पावर माइनस थ्री, पॉइंट जीरो सिक्स, तो ये इसमें पॉइंट जीरो सिक्स, तो ये मिली एम्पियर में आ जाएगा, तो ये वैल्यू आ जाएगी one point five zero, one point five milli ampere. तो यानी इसका आंसर होगा सेकंड। तो ये फार्मूला आपको याद रखना, आई ई बराबर आई सी अपान आई बी, आई ई बराबर होता है आई सी प्लस आई बी, बीटा बराबर होता है अल्फा अपान वन माइनस अल्फा, और ये वैल्यू बीटा की वैल्यू आई सी अपान आई बी के बराबर होता है। तो सारे फार्मूले इंपॉर्टेंट है। अगला क्वेश्चन है question number 11, suppose the gravitational force. देखो यहाँ फोर्स जो है वो वन बाई आर की पावर एन के प्रोपोर्शनल है और ग्रेविटेशनल फोर्स लगेगा डिस्टेंस के, तो यहाँ पर सर्कुलर ऑर्बिट है तो फोर्स लगता है एम आर ओमेगा स्क्वायर, तो यहाँ पर लिखेंगे M R omega square proportional to one by R की पावर एन। अब देखो यहाँ से ध्यान से एम को ऐसे रहने दें, आर नीचे ले आएंगे, ओमेगा को हम लोग क्या लिख सकते हैं टू पाई बाई टी, यानी four pi square upon T square. ये ओमेगा की वैल्यू प्रोपोर्शनलिटी में नीचे वन अपान, देखो ये आर इधर आके इसके पावर में एक जुड़ जाएगा तो आर एन प्लस वन हो गया, ठीक है ना। अब जरा ध्यान से देखो, हमें प्रोपोर्शनलिटी टाइम पीरियड की निकालना है, M constant four pi square constant, तो यहाँ पर हमारे पास आया T square proportional to R N plus one के बराबर। तो बताओ टी प्रोपोर्शनल टू किसके आ जाएगा, N plus one by two के प्रोपोर्शनलिटी में आएगा। तो आंसर जो हो जाएगा वो N plus one by two, यानी पहला आंसर सही होगा। ठीक, चलो अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 12। ट्रुथ टेबल आपको बताना है। तो ट्रुथ टेबल निकालने के लिए देखो ये तो हमारा आर गेट है, ये हमारा एंड गेट है, वैल्यू रखनी है। चलो सबसे पहले हम लोग जीरो जीरो पे चेक कर लें, अगर ए की वैल्यू जीरो रखें, बी की वैल्यू जीरो, तो ये जीरो यहाँ पहुंच जाएगा और ये वाला जीरो यहाँ, तो जीरो जीरो का आर गेट क्या आता है जीरो, जीरो जीरो का एंड गेट जीरो, यानी जीरो जीरो पे जीरो आना चाहिए। पहला गलत हो गया, जीरो जीरो का वन है, ये नहीं होगा, गलत है। जीरो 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 जीरो, तो ये तीन हो सकते हैं। चलो अब चेक कर लेते हैं वन जीरो, क्योंकि वन जीरो में ही गड़बड़ है। तो वन जीरो का क्या दे रखा है सब में देख लो, वन जीरो का वन, वन जीरो का जीरो, जीरो वन कहाँ, तो वन जीरो रख के एक बार देखते हैं। चलो वन जीरो रखते हैं यहाँ पर, इसकी वैल्यू वन रखते हैं, इसकी जीरो, तो ये वन इधर चला जाएगा, एक वन यहाँ चला जाएगा, ये जीरो। वन जीरो का आर गेट वन होता है, वन वन का एंड गेट वन होता है। तो वन ए में अगर वन है, ए में अगर वन है और बी में जीरो है तो रिजल्टेंट वन आना चाहिए, ये सही है।
वन अगर इसका है जीरो आ रहा है, ये गलत हो गया तो एक हट गया, और ये वन जीरो का वन, दो अभी हमारा सेकेंड और फोर हो सकता है। अब हम लोग देखेंगे जीरो वन का। चलो अब इसको जीरो वन करके देख लेते हैं। ए को जीरो रखते हैं, बी को वन रखते हैं, तो ये ए जीरो होगा तो एक जीरो यहाँ, एक जीरो यहाँ आ गया, यहाँ वन, तो जीरो वन का वन, वन जीरो का जीरो। तो बताओ एंड गेट में जीरो वन का जीरो आता है, तो चेक कर लेते हैं। जीरो वन का हमारा वन होना चाहिए, जीरो वन का हमारा जीरो आना चाहिए, ये गलत हो गया, तो जीरो वन का जीरो आना चाहिए। चौथा आंसर सही है, फोर्थ ऑप्शन यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा। Thirteen, radioactive nucleus can decay by two different process. The mean value period for first process is T one and that of second process T two, the effective mean value. ये डायरेक्ट याद भी रखना है और निकालने का तरीका क्या होता है, जो मीन वैल्यू है यानी लैम्डा जो होता है वो लैम्डा वन प्लस लैम्डा टू के बराबर होता है, और लैम्डा की value L N two by T बराबर क्या लिखोगे, L N two upon T one plus L N two upon T two. ये कट जाएगा तो ये वैल्यू वन अपान टी बराबर क्या आ जाएगा, वन अपान टी बराबर one upon T one plus one upon T two होता है। अब यहाँ से टी की वैल्यू याद भी रखना है, तो जो मीन वैल्यू आती है या इसको मीन लिखें, मीन टाइम पीरियड, ये क्या हो जाएगा, T one T two upon T one plus T two. तो मीन वैल्यू आपको याद रखना है, T one T two upon T one plus T two होता है, ठीक है। तो आंसर हो जाएगा चौथा। चलिए अगला क्वेश्चन है question number fourteen, which are one of the following gases larger internal energy. Internal energy सबसे ज्यादा किसकी होगी, तो इंटरनल एनर्जी बताओ भाई, निकालने का तरीका क्या है, एन सी वी डेल्टा टी। जिसका नंबर ऑफ मोल ज्यादा होगा, टेम्परेचर ज्यादा होगा, उसी का जो है इंटरनल एनर्जी ज्यादा होगा। तो पहले एन निकाल लो, नंबर ऑफ मोल। मोल निकालने का तरीका क्या है भाई, मास यानी मास अपान मॉलिक्यूलर मास, ये निकाल सकते हैं, या नंबर ऑफ एटम अपान, बोलो क्या होता है, number of atom upon Avogadro number. इससे निकालते हैं, जिसका मोल ज्यादा होगा उसकी देख लो ध्यान से, और टेम्परेचर। तो ये वैल्यू रखने पे सबसे ज्यादा वैल्यू फोर्थ की आ रही है, तो ये आंसर हो जाएगा फोर्टीन में चौथा आंसर करेक्ट होगा, ठीक है। कल <clears throat> चलिए अगला क्वेश्चन है question number fifteen, CP and CV are specific heat at constant pressure and constant volume respectively. CP minus CV for A for hydrogen gas. तो देखो CP minus CV hydrogen gas का है, तो इसको ऐसे लिखेंगे सीपी माइनस सीवी बराबर हो जाएगा आर बाई एम। ये हाइड्रोजन गैस के लिए लिखेंगे, तो ये वैल्यू हमें दे रखा है क्वेश्चन में ए और आर ऐसे रहने देंगे, मॉलिक्यूलर मास और मॉलिक्यूलर मास हाइड्रोजन गैस का कितना हो जाएगा टू।
दूसरे में C P minus C V बराबर बी है, नाइट्रोजन गैस है और C P minus C V हो गया बी और R by M, M nitrogen gas है, एन टू यानी ये वैल्यू कितना हो जाएगा 28। दोनों को डिवाइड करेंगे तो हमारी आर से आर कैंसिल हो जाएगा, तो ए बाई बी बराबर आ गया कितना 14। तो बताओ क्वेश्चन में ए बाई बी बराबर 14 यानी ए बराबर हो गया फोर्टीन बी, फोर्टीन बी के बराबर होगा, आंसर होगा चौथा। तो रिलेशन देख लो भाई, यहाँ पर हम लोग मोलर नहीं दिया है, ग्राम स्पेसिफिक हीट है क्योंकि हाइड्रोजन गैस और नाइट्रोजन गैस की बात की जा रही है, तो यहाँ पर मॉलिक्यूलर मास उसमें यूज करेंगे। चलिए क्वेश्चन नंबर 16 में two heat engine A and B have their sources 1000 kelvin and 11000 kelvin. तो यहाँ टेम्परेचर की वैल्यू दे रखी है और सोर्स की वैल्यू दे रखा है। What is the true efficiency के बारे में बताना है, तो पहले वाले की एफिशिएंसी हो गया 1 minus T two by T one, जहाँ पर टी टू सिंक है और टी वन जो है सोर्स है। वैल्यू रख के चेक कर लेते हैं यहाँ पर किसकी एफिशिएंसी ज़्यादा होगी। टी टू सिंक की कितनी है, सोर्स 1000 और 11000 और सिंक 5000। चलो इसकी सिंक हो गई 5000 डिवाइडेड बाई और इसका सोर्स है 1000, वन थाउजेंड, तो ये वैल्यू आ गया 1000 माइनस 500, तो 500 बाई 1000, 500 बाई 1000, तो ये हमारे पास आ गई वैल्यू 0.5। तो पहले, पहले वाले की एफिशिएंसी 0.5। चलो बी की एफिशिएंसी निकालते हैं, 1 माइनस, चलो इसकी सिंक कितनी दे रखी है 400, तो 400 डिवाइडेड बाई 1100, तो बताओ 1100 में से 400 गया तो ये हो गया 700 डिवाइडेड बाई 1100, तो ये वैल्यू कैंसिल हो जाएगा और ये वैल्यू लगभग 0.7 से कम आएगा, 0.6 है ना। तो हमको पता चल गया एन बी की वैल्यू ज़्यादा है, एफिशिएंसी ऑफ एन बी की एफिशिएंसी ए से ज़्यादा है, तो बी की एफिशिएंसी इसमें ए से ज़्यादा होनी चाहिए, यानी जो 13 में आंसर आना चाहिए, 16 का जो आंसर है वो देगा थर्ड, बिल्कुल सही है। चलिए अगला क्वेश्चन है question number 17, square loop A and B और यहाँ पर common plane such that one edge of the square is parallel to the wire, mutual induction, तो इसको याद रखना है क्यों, एक वायर है जिसमें करंट आई है और ये कॉइल है स्क्वायर लूप में और इसका यहाँ पर, अ, जो लेंथ है वो ए है। हमें म्यूचुअल इंडक्शन की वैल्यू निकालना है, तो म्यूचुअल इंडक्शन इसमें आंसर शायद जिसका आंसर आपको याद ही रखना है, तो ये आंसर इसमें सेकंड आता है। लॉग के फॉर्म में आंसर आता है तो लॉग वाला आंसर आपको याद रखना है, तो ये वैल्यू हो जाएगी सेकंड। चलिए क्वेश्चन नंबर 18 को देखें। Question number 18, 1 gram of substance of relative density, तो रिलेटिव डेंसिटी जो होती है वो मास अपान वॉल्यूम पे डिपेंड करेगी, या मास अपान वॉल्यूम लिखेंगे। मास क्वेश्चन में गिवन है, एक तो वन ग्राम है और दूसरा कितना है, फोर ग्राम है। वॉल्यूम निकाल लेते हैं, वॉल्यूम बराबर हो जाता है mass upon density B two, और बी टू की वैल्यू हो जाएगा M two by D two. चलो वैल्यू रख देते हैं, एम वन की वैल्यू क्वेश्चन में गिवन है वन ग्राम, डेंसिटी इसकी है टू और एम टू की वैल्यू है फोर ग्राम, डेंसिटी है तीन। सॉल्व करते हैं, यहाँ पर मास जो है एक का वन ग्राम है, एक का मास कितना है फोर ग्राम, तो वन प्लस फोर हो गया मास हो गया टोटल, और इसका B one plus B two लिखेंगे तो one by two plus four by three. Solve करने पे ये जो वैल्यू हमारी आ रही है वो टू पॉइंट सेवन है, थर्ड ऑप्शन इसमें करेक्ट होगा, ठीक है ना। चलिए नाइनटीन क्वेश्चन को देखते हैं। मटेरियल हैज पॉइजन रेशियो पॉइंट फाइव, तो पॉइजन रेशियो जो होता है वो होता है हम लोग निगेटिव में delta R by R upon delta L by L. ये रेशियो जो होता है हमारा क्या रहता है पॉइजन रेशियो, और ये वैल्यू क्वेश्चन में पॉइंट फाइव है। और एक रॉड है जिसका लॉन्गिट्यूडनल स्ट्रेन, लॉन्गिट्यूडनल स्ट्रेन का मतलब हुआ ये क्वेश्चन में डेल्टा एल अपान एल की वैल्यू गिवन है, है ना। परसेंटेज इंक्रीज इन वॉल्यूम निकालना है, परसेंटेज इंक्रीज मतलब delta V by V percentage में कितनी वैल्यू में आएगा, ये क्वेश्चन में पूछा गया है। चलो जल्दी से <clears throat> परसेंटेज निकालने के लिए अगर हम लोग देखें वॉल्यूम में रॉड का, तो रॉड का जो वॉल्यूम होता है वो होता है pi R square into L, यानी अगर हम लोग परसेंटेज वॉल्यूम की बात करें तो डेल्टा वी बाई वी की value two delta R upon R plus delta L by L के बराबर होगी। तो इस वैल्यू को यहाँ पर रखना है, तो आर की डेल्टा एल बाई एल की वैल्यू गिवन है, डेल्टा आर बाई आर की वैल्यू निकालें। चलो यहाँ से निकालें, क्वेश्चन में जो गिवन है उसको रखते हैं। पॉइजन रेशियो का वैल्यू है point five minus delta R by R, delta R by R की वैल्यू क्वेश्चन में हमको नहीं दी है, निकालना पड़ेगा। और डेल्टा एल बाई एल की वैल्यू क्वेश्चन में गिवन है वो है टू इंटू टेन की पावर, तो ये इधर चला जाएगा, टू से मल्टीप्लाई कर दें, टू इंटू टेन की पावर माइनस थ्री, ये हमारे पास वैल्यू आ गई। ये हमारी वैल्यू कितनी हो गई, वन इंटू टेन की पावर माइनस थ्री, ये वैल्यू निगेटिव में आई है, डेल्टा आर बाई आर। तो बताओ डेल्टा आर बाई आर निकल गया, यहाँ पे रख देते हैं two into one into ten की पावर, और निगेटिव में वैल्यू हो जाएगी वन इंटू टेन की power minus three plus delta L by L की वैल्यू टू इंटू टेन की power minus three, two into ten की पावर माइनस थ्री, ये जितनी निगेटिव है उतनी ही पॉजिटिव है, दोनों वैल्यू कैंसिल, तो पावर में जो परसेंटेज इंक्रीज होगा वो जीरो परसेंट आ रहा है। तो पहले हम पॉइजन रेशियो की वैल्यू रखेंगे, फार्मूला लगाएँगे, डेल्टा आर बाई आर की वैल्यू निकालेंगे, डेल्टा आर बाई आर से हम लोग वॉल्यूम में परसेंटेज निकालेंगे, ठीक है। Twenty, two Carnot engine are operated in succession. अब दो लगातार कार्नोट इंजन के क्वेश्चन है। The first one receive heat from source at T one, question में टी वन की वैल्यू गिवन है four hundred kelvin and rejected at T two की वैल्यू क्वेश्चन में गिवन है टी टू को निकालना है, ठीक है ना। Second engine receive heat rejected by first engine and reject to another sink at T three, और टी थ्री की वैल्यू क्वेश्चन में दे रखा है हंड्रेड केल्विन। तो क्वेश्चन में बताना है टी टू की वैल्यू क्या होगी। तो जब भी क्वेश्चन में कैसे दिया हो सक्सेशन में, तो बीच वाला जो टेम्परेचर होता है वो under root T one T two के टी वन टी थ्री के बराबर होता है। तो अंडर रूट में ये वैल्यू रख लें, टी वन की वैल्यू फोर हंड्रेड और क्वेश्चन में टी थ्री की वैल्यू हंड्रेड है, तो ये वैल्यू हमारी टू हंड्रेड के केल्विन के बराबर होगी। तो आंसर हो जाएगा हमारा थर्ड, ठीक है। तो ट्वेंटी में हमारा कौन सा आ जाएगा, थर्ड ऑप्शन यहाँ पर करेक्ट होगा। ट्वेंटी वन, अब यहाँ पर दो इक्वेशन है, एक वाई वन बराबर फोर साइन ओमेगा टी और वाई टू बराबर three sine omega t plus pi by three. Phase difference इनके बीच में pi by three sixty degree है, तो सिक्सटी डिग्री पे एम्पलीट्यूड क्या होगी, तो रिजल्टेंट एम्पलीट्यूड बराबर होगा अंडर रूट ए वन का स्क्वायर प्लस ए टू का square plus two A one A two cos theta. जल्दी से सॉल्व कर लेते हैं। इसमें वैल्यू ए वन की वैल्यू थ्री है, थ्री का स्क्वायर नाइन, ए टू की वैल्यू यहाँ फोर है, फोर ए वन का वैल्यू थ्री है, ए वन की वैल्यू फोर है, स्क्वायर करेंगे सिक्सटीन, ए टू की वैल्यू थ्री, स्क्वायर करेंगे नाइन, टू ए वन की वैल्यू है फोर, ए टू की वैल्यू थ्री, कॉस सिक्सटी रखेंगे वन बाई टू, टू से टू कैंसिल हो जाएगा, ये सिक्सटीन और नाइन ट्वेंटी फाइव और चार और ये थ्री ट्वेल्व, तो twenty five plus twelve under root thirty seven, तो अंडर रूट थर्टी सेवन देख लो वैल्यू में पहला ही है, तो पहला आंसर इसमें करेक्ट होगा। तो एम्पलीट्यूड को हम लोग वेक्टर की तरह ही जोड़ते घटाते हैं। आ, दो वेक्टर यहाँ दे रखा है, वेक्टर ए और वेक्टर बी, और ये बोला गया है क्वेश्चन में आर्थोगोनल है। आर्थोगोनल का मतलब इनके बीच में एंगल कितना है, नाइन्टी है, और दो वेक्टर अगर नाइन्टी डिग्री पे हों तो दोनों का डॉट प्रोडक्ट क्या होना चाहिए, जीरो। डॉट प्रोडक्ट केवल कर दो, जीरो के बराबर कर दो। इनको इनको डॉट करेंगे तो डॉट प्रोडक्ट में कास ओमेगा टी और इससे मल्टीप्लाई होगा तो ये वैल्यू हो जाएगा cos omega t by two, ठीक है, प्लस साइन ओमेगा टी और sine omega t by two, और ये डॉट प्रोडक्ट करने पे वैल्यू जीरो आएगी। ये इक्वेशन जो लिखी है ये equation cos A minus B की है, तो इसको ऐसे लिखेंगे कास ओमेगा टी और ओमेगा टी बाई टू बराबर जीरो, तो omega t minus omega t यानी ओमेगा टी बाई टू, और ये वैल्यू हमारी कॉस जीरो की वैल्यू कितने डिग्री पे आती है, नाइन्टी डिग्री पे, तो पाई बाई टू, टू से टू कैंसिल हो गया, टी की वैल्यू क्वेश्चन में पूछी गई, टी बराबर हो गया पाई बाई ओमेगा, ठीक है, तो टी बराबर पाई बाई ओमेगा पहला आंसर ही है, ऑप्शन फर्स्ट करेक्ट होगा। Question number twenty three, a light rod, a light rod carries three equal masses A, B, C as shown the figure. What will be the velocity of B in vertical position of rod? Uh, तो ये यहाँ से इधर ऐसे आ रहा है, तो क्वेश्चन में हमको बताना है बी की बी की वेलोसिटी क्या होगी। चलो तो देखो पहले यहाँ से यहाँ तक जब आएगी तो इसकी पोटेंशियल एनर्जी कितनी हो जाएगी? तो पहले वाले की हो जाएगा एम जी एच एच की जगह पर हो जाएगा एल बाई थ्री दूसरे वाले रॉड के लिए देखो, ये वाले के लिए तो ये हो जाएगा एम जी और यहाँ से यहाँ तक ये दूरी कितनी हो जाएगी? टू एल बाई थ्री ठीक है ना? प्लस इस वाले के लिए देखो एम जी यहाँ से यहाँ तक की दूरी हो जाएगी थ्री एल बाई थ्री ये हमारी हो गई लॉस इन पोटेंशियल एनर्जी बराबर gain in kinetic energy half I omega square ठीक है? आई की वैल्यू यहाँ पर देखो कैसे निकालेंगे तो आई की वैल्यू देखो, पहले वाले के लिए लिखो एम आर स्क्वायर एम की वैल्यू एम एल की value L by three square करेंगे, ठीक है? दूसरे वाले के लिए बोलो क्या लिखोगे? एम और दूरी यहाँ से लेंगे तो ये दूरी एल जुड़ जाएगी तो टू एल बाई थ्री का स्क्वायर फिर एम आर स्क्वायर होता है, ठीक है ना? अब यहाँ से यहाँ तक देखेंगे M three L by three का स्क्वायर ये हमारा आई की वैल्यू आएगी, ठीक है ना? यहाँ से हम लोग ओमेगा की वैल्यू निकाल लें तो जो ओमेगा की वैल्यू यहाँ पर आएगी और उसको वेलोसिटी में बदलनी है तो बी बराबर आर ओमेगा कर देंगे तो आंसर इसका जो आ जाएगा वो हमारा, देखो ओमेगा की वैल्यू हमारी जो आई है वो आपको बता दे रहे हैं, ओमेगा हमारे पास यहाँ पर आई है under root thirty six G by fourteen L, ये हमारी आई है ओमेगा की वैल्यू, और बी बराबर आर करते हैं, सेकंड वाले के निकालना है तो आर की value two L by three हो जाएगा, two L by three into omega लगाएँगे, ओमेगा की यहाँ पर वैल्यू रख देंगे तो जो इसका आंसर आ रहा है वो पहला ही आएगा, ठीक है। तो कॉन्सेप्ट क्या था, पहले हम लोग इसकी पोटेंशियल एनर्जी देख लें, और पोटेंशियल एनर्जी बराबर क्या लिखेंगे, gain in rotational kinetic energy half I omega square, moment of inertia की वैल्यू एम आर स्क्वायर रखेंगे। ये क्वेश्चन अच्छा है, एक पार्टिकल इसमें है यहाँ पर ऐसे, यहाँ से यहाँ पर छोड़ दिया गया, ड्रॉप किया गया, जब यहाँ पर पहुँच गया तो क्वेश्चन में बताना है, यहाँ पर काइनेटिक एनर्जी क्वेश्चन में गिवन है के, और यहाँ पर ये हाइट नहीं दिया है तो हम लोग पहले इसकी हाइट निकाल लें। तो इसकी हाइट यहाँ पर, ये हाइट कितनी हो जाएगी भाई, ये हाइट देखो एच है, तो अगर हम लोग इसको एंगल यहाँ, ये एंगल थीटा मान लें तो ये एंगल थीटा होगा, ये पूरी आर है तो इधर की वैल्यू हो जाएगी आर कॉस थीटा, तो यानी एच की वैल्यू आर कॉस थीटा के बराबर होगी। अब यहाँ पर देखो इधर वैल्यू क्या हो जाएगी, एम जी कॉस थीटा इधर घूम रहा है, ऊपर एन लगेगा तो इक्वेशन अगर हम लोग पहले यहाँ से काइनेटिक एनर्जी ए से बी, देखो यहाँ से यहाँ तक के लिए हम लोग कंजर्वेशन ऑफ काइनेटिक एनर्जी लगाएँ, kinetic energy plus potential energy और काइनेटिक एनर्जी प्लस पोटेंशियल, तो यहाँ की काइनेटिक एनर्जी जीरो है, केवल पोटेंशियल एनर्जी है कितनी, एम जी एच बराबर यहाँ लिखेंगे kinetic energy plus potential energy और काइनेटिक एनर्जी की वैल्यू यहाँ पर के है और यही वैल्यू हाफ एम बी स्क्वायर है। ठीक, चलो अब देख रहे हैं तो ये तो पहला इक्वेशन हो गया। एक दूसरा इक्वेशन यहाँ पर जब इक्वेशन बनाएँगे नॉर्मल ऊपर लगेगा एम जी कॉस थीटा नीचे, तो इक्वेशन हो गया N minus M G cos theta बराबर M B square by R. ठीक है, अब वैल्यू रखते हैं। ठीक है, चलो एन को ऐसे रहने दें, एन को ऐसे रहने दें, तो एन बराबर हो गया M B square by R plus M G cos theta. यहाँ से देखो जरा एच की वैल्यू यहाँ पर हम लोग क्या रख देंगे, एच बराबर है आर कॉस थीटा, तो इस वाली वैल्यू में एच की जगह पर आर रख दें, तो फार्मूला हो गया एम जी, एच की जगह आर, अ, कौन सा है कैपिटल, आंसर में देख लो कौन सा कैपिटल आर है, तो इसको हम लोग कैपिटल आर लिखेंगे, आर कॉस थीटा, ये कैपिटल आर है आर, सब जगह कैपिटल आर ही रखना, तो M G R cos theta बराबर एच की जगह आर कॉस थीटा बराबर बताओ के आ जाएगा, ये कितना आ जाएगा के, और यही वैल्यू एम बी स्क्वायर के बराबर है। अब सॉल्व करते हैं यहाँ पर, तो एम जी कॉस थीटा की जगह हो जाएगा हमारा के बाई आर, तो यहाँ पर ऐसे रख सकते हैं एम जी कॉस थीटा की जगह ये वैल्यू क्या आ गई एम जी और कॉस थीटा बराबर हो गया के बाई आर. ठीक है ना, M B square by R, देखो ध्यान से, M B square one by two M B square बराबर है एम बी स्क्वायर बराबर है हमारा टू के। ठीक है, तो यहाँ पर यहाँ वैल्यू रख दें, तो एन बराबर हो गया एम बी स्क्वायर की जगह हम लोग रखेंगे टू के बाई आर, तो बताओ two K by R plus K by R three K by R, तो आंसर होगा थर्ड, तो तीसरा आंसर इसमें करेक्ट होगा। क्वेश्चन अच्छा है ये, क्वेश्चन नंबर 25, फोर्स यहाँ पर लिखा है और टार्क दिया है, हमको मालूम है जो टार्क होता है वो आर क्रॉस एफ होता है, और अगर कोई क्रॉस प्रोडक्ट है इसका मतलब हुआ टार्क जो है आर के परपेंडिकुलर है और torque also perpendicular to F, इसका मतलब हुआ टार्क और आर के बीच में डॉट प्रोडक्ट लेंगे तो ये जीरो होगा, परपेंडिकुलर है। टार्क और एफ के बीच में भी अगर हम लोग डॉट प्रोडक्ट लेंगे तो भी जीरो होगा। तो चेक कर लेते हैं कौन सा आंसर में ये दिया हुआ है, आर डॉट टी जीरो और एफ डॉट टी जीरो होना चाहिए, आर और टाउ का जीरो, यानी सेकेंड ऑप्शन दिख रहा है, तो सेकेंड ऑप्शन इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। क्लियर है भाई?
तो ये पार्ट हो गया हम लोगों का वन से ट्वेंटी फाइव। अब आपको नेक्स्ट ट्वेंटी फाइव कराएंगे Aneesh sir, ठीक है। Thank you so much. तो बस जस्ट Aneesh sir आ रहे हैं।
हेलो बच्चे, स्टार्ट करते हैं, ठीक है। आगे के क्वेश्चंस हम लोग सॉल्व कर लेते हैं। 25 तक Waseem sir ने कराया था, ठीक है। अब इसके बाद हम लोग कर लेते हैं अपना आगे का। आ, आगे का क्वेश्चन है बच्चे, the speed of homogeneous solid sphere after rolling down an inclined plane of vertical height h from rest without sliding is, कितना होगा ये बताना है बच्चे आपको। तो सिंपल सा आप ऐसे समझ जाओ, जैसे ये देखो कोई क्या है बच्चे आपका, कोई मान लीजिए ये आपका यहां पर एक ऑब्जेक्ट है बच्चे, और ये क्या है, सॉलिड क्या है बच्चे, सॉलिड, अ, स्फीयर है। और ये जब यहां पहुंचेगा तो आपको पता है बच्चे एनर्जी कंजर्वेशन सबको पता है कि यहां पर जो आपके पास एम जी एच होगा वही तो कन्वर्ट होगा आपके हाफ एम बी स्क्वायर में। मीन जो ये आपकी हाइट होगी बच्चे, आपका यहाँ का पोटेंशियल एनर्जी, यही तो आपके काइनेटिक। हाँ, यहाँ एक ध्यान रखना है कि यहाँ काइनेटिक एनर्जी दो टाइप से आएगी, एक रोटेशनल आएगी और एक ट्रांसलेशनल आएगी। तो ट्रांसलेशनल का क्या हो जाएगा बच्चे, half M B square plus अगले का कितना हो जाएगा, half I I omega square. सही है बच्चे। अब इसके बाद अब आप वैल्यूज को सेट कर लीजिए, जो आपका आंसर आएगा वही हो जाएगा बच्चे। तो कितना हो गया, M G H is equal to half M V square plus half I, I बताओ कितना होता है आपका सॉलिड का, तो two by five solid sphere का बच्चे two by five M R square, ठीक है, ये आई की वैल्यू है। ओमेगा की जगह पे हम लिख सकते हैं वी स्क्वायर और बाई क्या लिख सकते हैं बच्चे, आर स्क्वायर। समझ में आ रही कोई बात? तो देखो ये और ये स्मॉल एम है बच्चे, ठीक है, तो ये आर और ये आर कैंसिल, ठीक है, एम से एम कैंसिल, ठीक है। अब इसके बाद ध्यान से देखो बच्चे, यहां पर देखो टू, टू से टू कैंसिल कर सकते हो, या यहां टू भी दिख रहा है तो मीन्स टेन एलसीएम ले लो। तो जब टेन एलसीएम ले लोगे यहां बच्चे तो यहां कितना आएगा फाइव और यहां कितना है टू, तो कितना हो जाएगा सेवन। तो seven by ten, seven by ten V square is equal to G H, ठीक है, तो टेन जी एच अपॉन सेवन का रूट, ठीक है। देखो बच्चे इसको हम डायरेक्ट फार्मूले से भी कर सकते थे, इसको मेरे कराने के पीछे बस इतना सा लॉजिक है कि मान लीजिए सपोज करिए आपको फार्मूला नहीं याद रहा तो एनर्जी कंजर्वेशन से आप लगा लीजिएगा, ठीक है, चाहो तो आप डायरेक्ट भी फार्मूला रख सकते थे, ठीक, ठीक है, तो क्लियर हो गया वन प्लस आई मीन्स आप कर सकते थे आई अपॉन आर, ठीक है, उसके टर्म पे आर स्क्वायर उसके टर्म पर भी कर सकते थे, ठीक है, तो आपका आंसर आ जाता। नेक्स्ट आ जाते हैं बच्चे, तो राइट आंसर कौन सा है बच्चे, फर्स्ट आपका राइट आंसर है। नेक्स्ट आ जाते हैं बच्चे, an eagle flies at constant velocity horizontally across the sky, means ऐसे आपका एक फ्लाई है, मींस कौन, ईगल है, ऐसे जा रहा है, carrying a mouse and release the mouse while in flight, मतलब यहां से एक रिलीज कर रहा है एक माउस को, ठीक है, क्या कर रहा है, from the eagle perspective, eagle के पर्सपेक्टिव से क्या कर रहा है, the mouse fall vertically with speed B one, मतलब ईगल को जो ये गिरता हुआ दिख रहा है वो गिरता हुआ दिख रहा है बच्चे बी वन से, ईगल को जो गिरता हुआ दिख रहा है बच्चे, इसको दिख रहा है बी वन से, ठीक है। तो इसका मतलब ये नहीं हुआ कि ये देखो ध्यान समझो, इसका मतलब ये वाले कंपोनेंट की वेलोसिटी और इसकी दोनों सेम है, इसलिए ये वाला इसको फी-, फील नहीं हो रहा, केवल वर्टिकल फील हो रहा है, ठीक है। अब आते हैं बच्चे from an observer on the ground. एक बच्चा यहाँ से ग्राउंड से एक बंदा देख रहा है और क्या देख रहा है, the mouse falls at an angle with speed B two, ठीक है। ये कह रहा है कि ये इसको देख रहा है कि ऐसे गिर रहा है सम एंगल से, किससे, बी टू से, ये बंदे को नजर आ रहा है। ध्यान से समझना आप बात को। जैसे हम अगर कोई एरोप्लेन या कुछ भी चल रहा हो, इस पर कोई चीज हो जो उसको आप जब रिलीज करोगे जितने तेज से एरोप्लेन या जो भी जा रहा है, तो उसकी ये तो हॉरिजॉन्टल वेलोसिटी तो रहे रहेगी बच्चे। और ये गिरते हुए क्या है बच्चे, ये हॉरिजॉन्टल वेलोसिटी हो गई और ये क्या है वर्टिकल। तो इनिशियली तो जीरो से स्टार्ट होगा, लेकिन देन आफ्टर सम टाइम उसकी स्पीड कुछ ना कुछ हो जाएगी। तो ये वर्टिकल है वो मोशन अंडर ग्रेविटी वो फ्री फॉल की वजह से है, और इस एक्सिस पे जो वेलोसिटी आ रही है वो उस बॉडी के जो जिसका फ्रेम था उस फ्रेम के मोशन की वजह से आया हुआ होगा। समझ में आई बात बच्चे? तो इसका मतलब कि ईगल की जो स्पीड मान लो v है, तो ये जो B2 इसको फील हो रहा है, तो इसका मतलब ये जो माउस था बच्चे इसकी वजह से v स्पीड से इधर जा रहा है और B1 से इधर, इसीलिए V2 ऐसा फील हो रहा होगा। तो कहने का सेंस क्या है बच्चे कि ये जो B2 है इन दोनों के, दोनों के प्रोडक्ट में सम के बराबर है। कितने डिग्री पर है, 90। तो अब हमें पता है बच्चे कि v का स्क्वायर और प्लस v1 का स्क्वायर मस्ट भी होना चाहिए v2 का स्क्वायर। अरे भाई रिजल्टेंट का वैल्यू इनके इनके स्क्वायर के सम के बराबर होना चाहिए। तो हमें चाहिए क्या है, हमसे कह रहा what is the speed of eagle with respect to observer, हमें इसकी रिस्पेक्ट में ये v चाहिए। तो v इज इक्वल टू कितना हो जाएगा बच्चे, v स्क्वायर हो जाएगा v2 square minus v1 square, और v इज इक्वल टू हो जाएगा root v2 square minus v1 square, ठीक है। तो देन ये आपका आंसर हो गया बच्चे। तो कौन सा ऑप्शन आपका राइट है बच्चे, बी टू माइनस, ये आपका फोर्थ वन आपका राइट आंसर हो गया। समझ में आ गया बात बच्चे। नेक्स्ट आ जाते हैं अगला, a body of mass m is placed on the earth surface which is taken from earth surface to height h is equal to 3r, then chance change, sorry बच्चे, then change in gravitational potential energy. तो किसी सरफेस पर आपकी पोटेंशियल एनर्जी कितनी होती है बच्चे, तो यहाँ पर आपकी होती minus G M E M upon R E होती है। और जब हम सम हाइट पर चले गए बच्चे, और कितनी हाइट है ये थ्री आर ई और इतना आर ई, तो टोटल कितना हो गया फोर आर ई। तो अब कितना हो जाएगा minus G M E M M E M upon आर ई कितना हो गया, three R E plus four, it mean four R E इतना हो गया बच्चे। अब कह रहा चेंज इन कितना होगा, मतलब कितना आप चेंज इन करोगे, तो इतने में से इतना माइनस कर दो तो वही चेंज इन है। तो G M E M upon four R E minus minus हो जाएगा प्लस, क्योंकि चेंज निकालना है, माइनस माइनस हो गया प्लस कितना, G M E M upon R E, ठीक है। तो देन आफ्टर आपका बच्चे क्या आएगा, फोर आर ई आपका क्या हो गया, बेस में आपका एलसीएम हो जाएगा, तो ये कितना आएगा माइनस जी एम ई एम और यहां पर आ जाएगा बच्चे plus four G M E M, सही है। सॉल्व कर लीजिए, फोर और यहां माइनस वन है, कितना आएगा three G M E M upon four R E, ठीक है। ये आपका आंसर आ गया, तो ये आपका राइट। अच्छा आपको लाना लेकिन जी के टर्म में बच्चे, तो आप जानते हो कि इसको आर ई से मल्टीप्लाई और डिवाइड कर दोगे तो इतना पोर्शन बन जाएगा स्मॉल जी, तो three by four M G R E, ठीक है। ये आपका आंसर आ गया। तो कौन सा ऑप्शन सही है बच्चे, तो आपका ऑप्शन है थर्ड सही है, ठीक। नेक्स्ट पर आ जाते हैं बच्चे। Uh, the largest and shortest distance of the earth from the sun are R1 and R2. Its distance from the sun when it is at perpendicular to the major axis of the orbit drawn from the sun is. कह रहा है बच्चे कि ऐसे हमारा मान लीजिए ऑर्बिटलिक मोशन हो रहा है, दिस वन इज सन है, और यहां पर जब आपका ये अर्थ आपका यहां पर है बच्चे, तो यहां से यहां की डिस्टेंस कितनी है, आर वन है मान लो, और यहां से यहां की डिस्टेंस कितनी कह रहा है, आर टू है। यहां से यहां तक आर वन है और यहां से यहां तक कितना है बच्चे, आर टू है। और यहां पर आपसे पूछ रहा है ये कितना होगा, तो इसका बच्चे जनरली पहले ऐसे क्वेश्चंस आते थे बच्चे, पहले कोनिक सेक्शन हुआ करता था, अभी टेंथ में कोनिक सेक्शन हमारे होता नहीं है, तो इसको हम लोग यूज नहीं, मीन्स ऐसा क्वेश्चन आते नहीं है, हाँ लेकिन है तो बता दिया जा रहा है बच्चे। तो इसका बच्चे ये वैल्यू होता है B square upon A, B square upon A होता है, ठीक है। ए का मतलब क्या होता है, ये जो तुम्हें पूरी डिस्टेंस दिख रही है इसकी आधे पार्ट को ए कहते हैं और इसके इस पार्ट को हम बी कहते हैं। तो बी इज इक्वल टू होता है बच्चे आर वन आर टू और ए इज इक्वल टू होता है R one plus R two by two, ठीक है। और इसका जो ये वैल्यू होता है दैट इज होता है बी स्क्वायर वी स्क्वायर, ठीक है, सॉरी बच्चे यहाँ B square, B square upon A होता है। तो बस आप वैल्यू पुट कर दो, आंसर आ जाएगा। तो क्या हो गया, R one R two, R one R two और ए की वैल्यू है R one plus R two और बाई टू, तो यहां आ गया, तो ये आपका आंसर हो गया। फिर से एक्सप्लेन कर दे रहा हूं, ये पूरी क्या है बच्चे, मेजर एक्सिस है, तो इस आधे को हम लोग कहते हैं सेमी मेजर एक्सिस और रिप्रेजेंट कर, हाँ ए से, और इसको कहते हैं सेमी माइनर एक्सिस, इसको कहते हैं बी से। तो अगर ये आर वन है और ये आर टू है तो ए की वैल्यू होती है R one plus R two by two, और बी की वैल्यू जो होती है वो रूट में होती है, बी की वैल्यू रूट में आर वन और आर टू, और इसकी वैल्यू जो होती है, ये थोड़ा सा बच्चे कोनिक सेक्शन का पोर्शन है, अभी हमारे सिलेबस में अब नहीं होता है, ठीक, क्लियर हो गया होगा। तो ये आपका आंसर कौन सा मैच कर रहा है बच्चे, थर्ड इसका राइट आंसर हो गया, ठीक है, क्लियर हो गया होगा। यही चीज अगर पूरा पूछता है तो यहाँ डबल हो जाता है, ठीक। नेक्स्ट आते हैं बच्चे, Uh, block was, uh, block A is hanging from a vertical spring and is, is at rest. Block B strike the block A with velocity B and stick to it. कह रहा है ये आके इससे लड़ता है और लड़ करके क्या कर जा रहा है बच्चे, स्टिक हो जा रहा है, मतलब इससे चिपक जा रहा है, मीन्स इससे जुड़ जा रहा है। तो जब जुड़ जाएगा तो आपको पता है कहीं कोलिजन हो तो मोमेंटम कंजर्वेशन आपको लगाना ही लगाना है। तो ये तो बात क्लियर हो गई कि हमें मोमेंटम कंजर्वेशन लगाना है। नेक्स्ट फिर क्या कह रहा है कि then the value of then the value of V for which the spring just attain natural length, मतलब वो जो जहाँ था उसके अपनी इनिशियल स्टेज में पाने पे क्या कुछ होने वाला है, ठीक है, कैसे क्या कुछ हम लोग बता सकते हैं, कैसे क्या कुछ होगा, क्लियर है बच्चे। तो मीन्स हमें यहाँ क्या करना है, ध्यान समझना, पहले तो हमें मोमेंटम जो भी कुछ मिल रहा है वो लगा लें, और वही काइनेटिक एनर्जी जो है हमारा इसमें कन्वर्ट होगा, क्या क्या वो काम करेगा, ठीक है। जब वो अपने मीन्स जहाँ उसको जहाँ रुकना है वहाँ जब पहुंचेगा दैट टाइम वो एनर्जी बदल चुकी होगी, और वो एनर्जी हमें मिली किसमें किसमें होगी, एक तो ये एमजीएच में मिली होगी, एक तो ऊपर गया होगा प्लस इसका हाफ के एक्स स्क्वायर होगा। समझ में आ गई बात बच्चे। तो मतलब क्या है, then the value of V for which the spring just attain natural length is, कितना होगा ये तुम्हें बताना है, तो बता सकते हो बच्चे। तो सिंपल सा पहले तो ये पता कर लेते हैं कि वेलोसिटी कितनी आ जाएगी। इनिशियल मोमेंटम कितना है बच्चे, एमबी है, बाद में स्टिक हो गया तो मतलब टू एम वी डैश, तो then V dash will be M से एम कैंसिल, तो कितना आएगा बच्चे, वी बाई टू आया, तो वी डैश कितना आया, वी बाई टू। इतनी बात क्लियर हो गई। मीन्स ये जब आके यहाँ लड़ेगा, अब जब लड़ेगा बच्चे तो क्या क्या होगा वो देख लो, तो वो क्या क्या चीजें होंगी, तो इसका क्या होगा बच्चे, दो एनर्जीज आपकी चेंज होने जा रही है, ठीक है, दो एनर्जीज आपकी बदलने जा रही है, एक तो आपका काइनेटिक और एक आपका पोटेंशियल, मीन्स इसका जो स्प्रिंग पोटेंशियल एनर्जी है, ठीक है, इस वजह से ये ऊपर जाएगा बच्चे, ठीक है। तो देन हमारा कितना होने जा रहा है, तो हम कह सकते हैं कि आपका हाफ एम, एम कितना टू एम और वी स्क्वायर कितना वी बाई टू का स्क्वायर। समझ में आ गई बात बच्चे, मतलब इसकी वजह से जो मोमेंटम आएगा उसकी वजह से काइनेटिक एनर्जी आएगी, और plus half K X square is equal to, यही तो होगा ना। अब हमें क्या मिलेगा, ये एम जी एक्स ऊपर जाएगा, एम जी एक्स ऊपर जाएगा, एम कितना टू एम, ठीक, इतनी बात समझ गए होगे। तो हमसे पूछा क्या है, then the value of V for which the spring just attain natural length is, मतलब ये वी की वैल्यू क्या होनी चाहिए जिससे वो अटेन कर ले। तो देखो ध्यान से, अगर हम आप सॉल्व करते हैं बच्चे तो कितना क्या वैल्यू आने जा रहा है, ठीक, के के टर्म में ही लाना है, ठीक है।
कुछ और वैल्यूज दी गई हैं क्या? कोई नहीं, ठीक है, सॉल्व करते हैं जो भी कुछ आ रहा होगा बच्चे। पल्ले पड़ रहा है बच्चे क्या कहा जा रहा है, ठीक है। चलिए वैल्यूज पुट करते हैं बच्चे। तो टू से टू क्या हो जाएगा बच्चे, कैंसिल हो जाएगा, तो यहाँ कितना आ जाएगा, इसको हम अगर सॉल्व करते हैं तो कितना आएगा, M B square by four, और यहाँ कितना आ जाएगा बच्चे, हाफ के एक्स स्क्वायर। ध्यान समझना, अभी हम के की वैल्यू को चेंज भी कर सकते हैं, ठीक है ना। तो ये जो भी रहा होगा तो इसको पहले तो देख लो कि जो एम जी रहा होगा, M G is equal to रहा होगा के एक्स, ठीक है। तो एक्स इज इक्वल टू कितना रहा होगा, एक्स में नहीं लाना, हाँ ठीक है। तो एम जी बाई क्या रहा होगा बच्चे, के रहा होगा, ठीक है। तो उन्हीं के हम वैल्यू पुट करने जा रहे हैं, तो कितना आने वाला है, कैसे क्या करने वाले, उसी को चीजों को देखना है हम लोगों को, ठीक। तो देन आफ्टर क्या होने जा रहा है, वैल्यूज पुट कर सकते हैं हम लोग। तो कितना आएगा, is equal to two M G X, X की जगह पर हम क्या लिख सकते हैं, एक्स में आंसर लाना नहीं है तो लिख सकते हैं एम जी। एक मिनट बच्चे, यहाँ दिख नहीं रहा, एक मिनट, यहाँ क्या कर सकते हो बच्चे, यहाँ पर बच रहा है आपका M V square by four, और यहाँ पर प्लस हो जाएगा बच्चे one by two into K X square, ठीक है, इज इक्वल टू इधर कितना हो जाएगा बच्चे, टू एम जी एक्स की जगह, अब दोनों जगह हम एक्स की वैल्यू रखने जा रहे हैं, हाफ के, और एक्स की जगह हम जब वैल्यू रखेंगे कितनी वैल्यू रख सकते हैं बच्चे, एम जी बाय के, तो एम जी बाय के का होल स्क्वायर कर सकते हैं, इज इक्वल टू यहां हो जाएगा टू एम जी और एक्स की जगह लिख सकते हैं के बाय, और sorry M G by K, M G by K, इतना लिख सकते हैं बच्चे हम लोग, ठीक है। तो अब अगर हम इसको सॉल्व करते हैं तो कितना आने जा रहा है, इतना समझ में आ रहा होगा सबको। तो ये M V square by four is equal to कितना आ रहा है, ये सारी वैल्यूज इधर लेके जाते हैं तो कितना आ जाएगा इधर, तो ये two M square G square upon K, और इधर से जब जाएगा एक यहां से कैंसिल हो जाएगा, सही है बच्चे, यहां पर माइनस आएगा आपका, एक के कैंसिल जब हो जाएगा तो कितना आने जा रहा है, one by two, one by two, सही है ना बच्चे, और यहां पर कितना आ जाएगा वन बाई टू, एक के कैंसिल हो गया, एक नीचे के आ जाएगा M square G square by K, ठीक है, ये इतना आ गया। तो बेस आपको सेम दिख रहा है, मीन्स यहाँ टू अगर हम मल्टीप्लाई कर दें तो यहाँ कितना आने जा रहा है बच्चे, समझ में आ रहा होगा, बहुत मीन्स मुझे नहीं लग रहा है टफ है, ये गया काम से, ये गया और ये गया काम से, ठीक है ना, सही है बच्चे, समझ में आ रहा है, एम एम कैंसिल हो रहा है। तो V square is equal to, यहां ध्यान से देखो टू से अगर इसको मल्टीप्लाई करोगे फोर होगा, फोर माइनस वन कितना आया, three M G square, three M G square, और यहां आएगा टू के, सही है बच्चे, और यहां अपॉन फोर, तो टू से टू कैंसिल हो गया, तो टू इधर आके मल्टीप्लाई होगा तो six M G square सिक्स एम जी स्क्वायर, और यहाँ बाई क्या आ गया बच्चे, के, और यहाँ स्क्वायर है तो क्या हो जाएगा, रूट, ठीक है। तो वेलोसिटी आपकी कितनी आ गई, root six M G square by K. तो कौन सा सही है बच्चे, सेकंड आपका राइट आंसर है। ध्यान से सुन लो, फिर से कुछ क्या करना था, जब भी कोलिजन हो तो मोमेंटम कंजर्वेशन लगाएँगे। देन आपकी एनर्जी कौन कौन सी बदल रही है और किस किस फॉर्म में बदल रही है। यहाँ थोड़ा सा कंफ्यूजन ये था कि आपका वैल्यू जो आंसर आ रहा है वो के में आ रहा है, एक्स में नहीं आ रहा, ठीक है ना। तो एक्स को बदलना था, तो एक्स कैसे बदला गया, इनिशियली जितना भी ये नीचे गया रहा होगा तो वो एम जी की वजह से गया होगा, तो M G must be K X, और यहीं से M G is equal to K X, यहीं से एक्स ला के यहाँ वैल्यू पुट की गई है, ठीक है बच्चे, समझ में आ गया होगा। नेक्स्ट आते हैं बच्चे, the time dependence of physical quantity P is given by P is equal to इतना समथिंग है, alpha T square, then alpha is कितना होगा। तो हमें पता है बच्चे ऐसी चीजों के लिए क्या होता है, डायमेंशनलेस होते हैं, तो alpha T square is equal to one, तो then alpha will be one by one by T square, तो देन टी माइनस टू, तो ये आपका अल्फा का वैल्यू आ गया। तो मीन्स कौन सा सही है बच्चे, has dimension T power minus two, ठीक है ना, और टी माइनस टू मतलब पार तो नहीं बोलते बच्चे। हाँ अगला, ये बच्चे आपको थोड़े दिन पहले अभी इसको एक्सप्लेन किया गया था, फिर से एक्सप्लेन कर दे रहा हूं। The binding energy per nucleon is practically, ध्यान से फिर से वर्ड सुनना, मैथमेटिकली नहीं प्रैक्टिकली, ठीक है, मीन्स हम एक आ-, अनुमानित बात कर रहे हैं, ठीक है, practically independent of mass number of nuclei of middle mass number कितना, थर्टी टू वन सेवेंटी। याद करो बच्चे, अभी कल परसों आपका पेपर है तो याद करो कि थर्टी टू वन सेवेंटी <laughs> यहां से यहां तक लोग क्या हैं बच्चे, आपके स्टेबल हैं। क्यों स्टेबल हैं? क्योंकि इन लोगों का जो आपका बाइंडिंग एनर्जी पर न्यूक्लियॉन है वो लगभग आठ मिलियन इलेक्ट्रॉन वोल्ट के लगभग बराबर है पर बाइंडिंग एनर्जी, ठीक है। और जिनका इनसे कम, तीस के पहले इनसे कम होता है, एक सौ सत्तर के बाद ही पर एनर्जी जो होती है कम हो जाती है, ठीक है। और नहीं तो अदरवाइज यहां की वैल्यू आठ से ज्यादा और दस से कम इन्हीं के बीच में चलती रहती है, कम ज्यादा होता रहता है। या मैं अगर तुम्हें हम ग्राफिकली बोलें तो देखो ऐसे कुछ ग्राफ बनता है, ऐसे मींस कहने का ये जो देखो सबसे हाईएस्ट जा रहा है ये तीस से शुरू होता है और ये एक सौ सत्तर तक जाता है, देन आफ्टर बहुत तेजी से डिक्रीज करता है। तो ये लोग क्या है, लगभग देखो क्या आ रहा है बच्चे, लगभग स्ट्रेट आ रहा है, इसका मतलब वैल्यू लगभग सबकी क्या आती है, सेम आती है, तीस से एक सौ सत्तर। तो हम एक अनुमानित कह सकते हैं, अगर जैसे मानो मैंने बता दिया कि इसका नौ है तो किसी का नाइन पॉइंट वन होगा, किसी का एट पॉइंट एट नाइन होगा, लेकिन हम ओवरऑल कह सकते हैं कि अगर राउंड फिगर लें तो नौ आठ इन्हीं के आसपास आता है। क्लियर होगी बात बच्चे? तो हाँ बिल्कुल हम लोग कह सकते हैं कि वो प्रैक्टिकली, नॉट मैथमेटिकली, प्रैक्टिकली हम कह सकते हैं कि वो इंडिपेंडेंट। क्यों? क्योंकि सबकी वैल्यू लगभग सेम आती है, तो हमें रटना नहीं है, हमें बस जाने रहना कि इसके आसपास आती है, यही वो कह रहा है। अगला कह रहा है binding energy per nucleon is lower for both light nuclei, मतलब इनसे कम वालों के लिए और इनसे ज्यादा वालों के लिए। तो बात तो सही कह रहा है बच्चा, अभी इसी को एक्सप्लेन किया। इसका मतलब क्या है बच्चे, दोनों स्टेटमेंट सही भी हैं और अच्छा यही करना है बच्चे, ठीक है। तो समझ गए both statement first and second are correct.
ठीक है, नेक्स्ट आ जाते हैं, ये भी पिछला क्वेश्चन भी था बच्चे। ग्रेविटेशनल पोटेंशियल एनर्जी डिफरेंस, मतलब आपको डीवी दिया है बच्चे, डीवी, और कह रहा a point on surface of planet and another point 10 metre above is 4 joule per KG. मतलब कह रहा बच्चे डीवी अपॉन 10, ध्यान समझना, आ, 4 जूल पर केजी है, मतलब डीवी दिया है बच्चे, डीवी दिया है बच्चे कितना, 4 जूल पर केजी दिया है, और जो डिस्टेंस दी, डीआर जो दिया है बच्चे, दैट इज आपका है कितना, 10 मीटर। ठीक है, तो अब आप बताओ जो भी दिया है, तो अब आप बताओ जी निकाल सकते हो क्या? देखो D V upon D R, इसी को हम लोग आई कहते हैं बच्चे, ठीक है, माइनस का, इसी को हम आई कहते हैं। आई का सेंस मतलब इंटेंसिटी कहते हैं, और यही इंटेंसिटी आपकी जी भी कहलाती है, जी, ठीक है, ग्रेविटेशनल एक्सेलरेशन, हालाँकि किसी और का होगा लेकिन जी मान लो कि हाँ वहाँ का जी है, तो ये हो गया, तो minus D B upon D R is equal to G हो गया। कितना है, तो डीबी कितना है बच्चे आपका 4 है, और डी आर कितना है 10 है, 10 मीटर है, ठीक है, तो कितना आ गया 0.4, यहाँ का जी आएगा निगेटिव का, निगेटिव मतलब अट्रैक्शन, ठीक है। तो considering gravitational field to be uniform, कह रहा है यूनिफॉर्म है, जी में कोई बदलाव नहीं है, तो how much is work done in moving a mass 2 KG from the surface to a point five metre, कितना वर्क डन करना पड़ेगा। तो हमें पता है यहाँ से यहाँ तक ले जाने के लिए एम जी एच करना पड़ेगा, तो एम कितना कह रहा है बच्चे 2, जी कितना है हमारा 0.4, और एच कितना है बच्चे हाइट, आ, 5 मीटर, तो इंटू 5 बच्चे, तो 5 टू जा 10 और 10 इंटू 0.4, तो क्या आ जाएगा बच्चे 4 जूल, ठीक है, तो 4 जूल इसका आंसर आ जाएगा। इतना तुम्हें काम करना पड़ेगा, तो ये तुम्हारा राइट आंसर आ गया। नेक्स्ट आते हैं बच्चे, अगला क्वेश्चन है, two infinity parallel conductors P1 and P2 have charge Q1 and Q2 on them, ठीक है, the charge on the sides A, B, C and D respectively are. तो बच्चे कभी भी ऐसे क्वेश्चन आया करें तो जो चार्जेज गिवन हो इनका सम करके, जो चार्जेज गिवन हो इनका सम करके बाई 2 कर दीजिए, और जो आ जाए उनको आइदर सरफेसेस पे रख दीजिए, ठीक है। तो यहाँ पर कितना आ जाएगा बच्चे, ए पर Q1 प्लस Q2, यहां लिख देना बच्चे Q1 प्लस Q2 और बाई 2, और यहाँ भी आ जाएगा Q1 प्लस Q2 बाई 2, ठीक है, बाई 2। अब इनर कितना आएगा, इनर जो भी आएगा बच्चे समझना, इनर आएगा आपका यहाँ कि इतना आएगा कि यहाँ Q1 होना चाहिए। बस आप क्या करिए इसमें से इसको माइनस कर लीजिए, तो Q1 से जब माइनस करोगे तो 2Q1 माइनस Q1 माइनस Q2 और बाई 2 करोगे, सॉल्व करोगे बच्चे तो यहाँ आएगा Q1 माइनस Q2 और बाई 2। जितना यहाँ पॉजिटिव आता है उतना यहाँ निगेटिव आता है, माइनस क्यू वन हो जाएगा और Q2 यहाँ पॉजिटिव बाई 2 तो यहाँ आ जाएगा, दोनों पर सेम, बस साइन का अपोजिट का नेचर आता है।
ठीक है, तो अब ये आ जाता है, तो चेक कर लो कौन कौन सा ऐसा है, ए और सी, ए और डी बराबर है, बी और सी का पोलरिटी अपोजिट है, ठीक, मैग्नीट्यूड सेम है, तो कौन सा सही है बच्चे चेक कर लो, Q one plus Q two by two, A और डी का, तो ए और डी का क्यू वन, तो एक ही ऑप्शन ही मैच कर रहा है बच्चे, ठीक है, तो यही आपका आंसर हो गया कि Q1 और Q2, अ, QD का Q1 प्लस Q2 और QB is equal to minus QC और Q1 minus Q2 by two. अभी यही बताया बच्चे, समझ में आ गया होगा। फर्स्ट इसका राइट आंसर है बच्चे। अभी एक दिन पहले एक और क्वेश्चन आया था, the intensity of an electric field inside a capacitor is E, the work required to make a charge Q move in a closed rectangular circuit, circuit is. अब आपको पता है बच्चे कि इलेक्ट्रिक फील्ड आपकी कैसी क्वांटिटी बच्चे, कंजर्वेटिव फोर्स, इलेक्ट्रिक फोर्स, तो किसी भी कंजर्वेटिव फोर्स में एक साइकिल में वर्क डन कितना आता है, जीरो आता है। तो ये कॉन्सेप्ट बेस्ड क्वेश्चन है बच्चे, तो यहाँ आंसर जो आएगा वो आएगा जीरो, ठीक है। अगर आप ऐसे भी लगाओगे, जितना इधर पॉजिटिव उतना इधर नेगेटिव, तो नेट आपका जीरो हो जाएगा, तो भी समझ जाओगे। तो राइट आंसर इसका कौन सा बच्चे, जीरो है। अगला आते हैं बच्चे, टू पॉजिटिव आयंस हैं, each carrying a charge Q, दो चार्ज है, मतलब कह रहा है बच्चे ऐसे चार्ज इनके पास कितना है, क्यू है, are separated by a distance D, इनकी डिस्टेंस डी है। If F is the force of repulsion between the ions, इनके बीच का फोर्स जो लग रहा है एफ लग रहा है, तो कह रहा है नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन मिसिंग कितना होगा। तो बच्चे बताए आपको ना, एफ इज इक्वल टू कितना होता है, के, के मतलब one by four pi epsilon naught, हालाँकि इसमें आंसर आता तो वन बाई लिख ले रहे हैं, one by four pi epsilon naught, तो Q square upon D square. अब हमें चाहिए क्या, क्यू नहीं चाहिए, हमसे कह रहा है इलेक्ट्रॉनों के नंबर्स बताइए, तो हम इसको हटा के लिख सकते हैं वन बाई फोर पाई, यहाँ सबको पहले इधर ही भेज दे रहे हैं, तो एफ यहाँ पर आ जाएगा बच्चे four pi epsilon naught D square, और यहाँ आ जाएगा एन स्क्वायर ई स्क्वायर, समझ में आया ना, एन ई, तो N E square, N square E square, और ये चीज आ जाएगी बच्चे नीचे, तो कितना आ गया F four pi epsilon naught D square E square, इसका root is equal to N. तो कौन सा मैच कर रहा है बच्चे, F four pi epsilon D square E square, यही मैच कर रहा है बच्चे, ठीक, हाँ यही मैच कर रहा है बच्चे, तो ये आपका राइट आंसर हो गया, ठीक है। तो थर्ड आपका राइट आंसर है। थर्टी सिक्स हो गए बच्चे। थर्टी सेवन की बात करते हैं, three point charges positive Q, negative Q and positive Q are placed at point x is equal to zero, y is equal to A, z is equal to zero, x is equal to zero, y is equal to zero, z is equal to and x is equal to A, y is equal to zero, z is equal to zero. मतलब ऐसा कुछ है क्या कि हमारे पास कुछ चार्जेस हैं, एक चार्ज यहां दिया है, कैसे जाने यहां दिया है, क्योंकि इसका पोजीशन x कॉमा कितना है, zero, y comma y is equal to A, तो यही तो होगा zero comma A comma zero.
अच्छा अगला कह रहा है बच्चे कि अगले की position zero comma zero comma zero, मतलब माइनस टू क्यू जो है बच्चे, माइनस टू क्यू ये कहां है, यहां कुछ है। नेक्स्ट कह रहा बच्चे कि क्यू आर प्लेस्ड एट तीसरा A, X is equal to A, तो तीसरा चार्ज यहां पर रखा गया है कितना, ये तो zero comma zero comma zero है बच्चे, इसका रखा गया है ए कॉमा जीरो कॉमा जीरो, तो यहां पर क्यू आ गया। ठीक है बच्चे, तो इतनी बात समझ गए होगे आप। देखो तो इतनी बात समझ में आ गई। अब आपको पता ही है डाइपोल ही बन रहा है, the magnitude direction of electric dipole, ठीक है, ये बताना है vector of this charge assembly, ठीक है। तो अब आपको पता है इसकी वजह से जो आएगा, इसकी वजह से ये जाएगा ऊपर और इसकी वजह से जो जाएगा वो जाएगा इधर, तो जो रिजल्टेंट आएगा यहां पर आएगा, क्यों? क्योंकि ये है 90 डिग्री पर, तो रिजल्टेंट कितना आ जाएगा बच्चे? अरे भाई जितना पी इसका आ रहा है उतना पी इसका आ रहा है, क्यों? क्योंकि ए भी ए है और ये भी ए है, तो इसका क्यू ए यहां आया और क्यू ए यहां आया, ठीक है, ये ए है बच्चे, ठीक, क्यू ए। अब बताओ दोनों सेम है 90 डिग्री, रिजल्टेंट क्या हो जाएगा? क्यू ए रूट टू हो जाएगा, 90 डिग्री पर है। बात समझ में आ गई होगी, ठीक है, इतना आ गया। अच्छा किस प्लेन पर है, तो इसका अगर आप देखो, ऐसे अगर आप मिलाओ तो ये देखो ध्यान से कि इधर की साइड देखो तो ए मींस एक्स एक्सिस और वाई पे ए की साइड, इन्हीं के बीच से पास कर रहा है। इतनी बात समझ गए होगे। स्टार्ट करते हैं बच्चे। तो रिजल्टेंट कहां है समझ गए, एक्स और वाई प्लेन पर है, ठीक। तो रूट टू क्यू ए, तो ये सही है बच्चे, along the line joining point x equal to zero, along the point कह रहा है किसके अलोंग पॉइंट, जो जिनको ज्वाइन कर रहा हो, यहां से जा रहा हो और x इक्वल टू ए, हाँ वही हो गया बच्चे, वहीं से जा रहा है, तो बिल्कुल ये राइट आंसर है। अगला देख लो, कह रहा है क्यू ए गलत है, root Q A along X axis ऐसे जा रहा है क्या बच्चे? नहीं। रूट वाई एक्सिस क्या ऐसे जा रहा है? नहीं, तो मीन्स ये आपका राइट आंसर है। समझ में आ गया होगा बच्चे। हाँ चाहते आप तो वेक्टरली भी सॉल्व कर सकते थे, ठीक क्या, लेकिन इतना आइडिया है अगर आपके पास। अगला बच्चे टू कंडेंसर्स हैं, one of capacity C and other of capacity C by two, ठीक है, are connected to a B volt battery as shown in figure, the work done in charging fully both the condenser is. अब देखो दोनों पैरेलल में लगे हैं तो वोल्टेज क्या जाने जा रहा है, वी ही होगा। तो अगर वोल्टेज वी होगा, सी तुम्हें दिया है, तो नेट कितना हो जाएगा बच्चे, तो नेट हो जाएगा हाफ सी वी स्क्वायर, पहले वाले का, दूसरे वाले का half C by two V square. अब अगर हम चाहें तो half C V square common ले लें, तो यहाँ वन और यहाँ बचेगा बच्चे वन बाई टू, तो अगर हम इसको सॉल्व करते हैं टू प्लस वन तो three by two into one by two C V square, तो three by four C V square, इसका क्या आ गया बच्चे, आंसर आ गया three by four C V square. तो कौन सा सही है बच्चे, सेकंड आपका राइट आंसर है। क्लियर हो गया होगा।
नेक्स्ट आ जाते हैं बच्चे, uh, two identical conducting balls A and B having positive charge. ये तो आपको एक दिन और बताए थे बच्चे, अगर लाइक चार्ज हो तो कैसे सोचते हैं, अनलाइक चार्ज हो तो कैसे सोचते हैं। Q1 and Q2 respectively, but Q1 is not equal to Q2. The ball are brought together so that they touch each other and then kept in their original position. The force between them is कितना हो जाएगा? तो ध्यान से समझो, जैसे हम एक क्वेश्चन ले लेते हैं, अगर लाइक चार्ज है तो ही के लिए कंडीशन है बच्चे, अनलाइक के लिए नहीं। जैसे मान लो बच्चे इस पर 10 है और इस पर आप मान लो सपोज करो इस पर जो है, इस पर जो चार्ज है दैट इज 6 है। अभी इनका जो भी फोर्स लग रहा होगा वो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल किसके आ जाएगा, 60 के आ जाएगा, ठीक है। अब अगर हम इन दोनों को टच करा दें तो हमें पता है तब तक चार्ज ट्रांसफर होगा जब तक इक्वल ना हो जाए, तो ये 8 हो जाएगा, तो ये 8 हो जाएगा। अब एफ डायरेक्टली प्रोपोर्शनल कितना आएगा बच्चे, 64 आ जाएगा, क्योंकि जब इसका प्रोडक्ट करोगे तो यहाँ 60 आएगा, यहाँ 64, तो बढ़ा या घटा तो बढ़ जाता है बच्चे, अगर सिमिलर होंगे तो, ठीक है, तो बढ़ जाता है। तो इसका मतलब कौन सा ऑप्शन सही है बच्चे, तो ये greater than the before the ball touch, तो ये आपका आंसर हो जाता है। क्यों हो जाता है समझ गए होगे बच्चे, ठीक है। तो नेक्स्ट आ जाते हैं, इतना तो क्लियर हो गया होगा। नेक्स्ट आ जाते हैं बच्चे, an electric dipole of moment P is placed in the position of stable equilibrium in uniform electric field of intensity E. This is rotate through an angle theta from the initial position. The potential energy of the di-, electric dipole in the final position. ये तो फार्मूला है बच्चे आपका कि आपका U कितना होता है, माइनस क्या पूछा है, इलेक्ट्रिक या मैं कौन सा इलेक्ट्रिक पूछा है, तो क्या होता है माइनस पीई कॉस थीटा, यही होता है बच्चे। और वर्क का क्या होता है बच्चे, वर्क का होता है PE cos theta 1 minus cos theta 2, ये होता है। और टाउ का क्या होता है बच्चे, पीई साइन थीटा, है ना बच्चे, ये सारे फार्मूले आपके हैं, ठीक है। तो कौन सा सही बच्चे, यू के लिए बात कर रहा है पोटेंशियल एनर्जी का, तो पहला है माइनस पीई कॉस थीटा, तो मीन्स यही आपका सही आंसर हो गया। नेक्स्ट आ जाते हैं बच्चे, a disc of radius r thickness r by 6 has moment of inertia I, ठीक है, अबाउट एन एक्सिस, मतलब ऐसे कुछ है बच्चे। तो इसका कह रहा है इसका एनर्शिया जो है वो आई है, ठीक है। क्या कह क्या रहा है कि रेडियस आर है, मतलब ये चीज इसकी आर है, ये की चीज कितनी है आर बाई सिक्स है, ठीक। अब नेक्स्ट कह रहा है कि परपेंडिकुलर, ठीक है, सही हो गया। The disc is melted and recast into a solid sphere. अब इसको मिला के एक नया कुछ बनाते हैं, तो नया जो कुछ बना रहा है, जैसे मान लो ये क्या बना रहा है, सॉलिड स्फीयर, तो हमें पता है इसका वॉल्यूम और इसका वॉल्यूम क्या होना चाहिए, सेम होना चाहिए। तो इसका वॉल्यूम कितना होगा, पहले तो हम इसका आई मान लेते हैं, तो आई इज इक्वल टू बच्चे हो जाएगा एम R M R square, ये सॉलिड ही है बच्चे ना, हाँ सॉलिड बाई टू हो जाएगा, ठीक है, डिस्क है तो, तो M R square by two. अब जो नया बना होगा, मान लीजिए इसकी रेडियस बच्चे आर डैश है, हमारा टारगेट भी आर डैश, अगर ये मिल गया तो काम बन जाएगा। तो R dash is equal to मान लीजिए आई डैश है, इज इक्वल टू हो जाएगा two by five M R dash square. समझ में आ गई बात? चलिए देख लेते हैं। तो आर डैश कैसे निकालेंगे, तो इसका वॉल्यूम इसके वॉल्यूम के बराबर होगा। तो वॉल्यूम इसका कैसे निकालते हो, pi R square into L, L मतलब यहाँ आर बाई सिक्स है, तो R by six must be equal to होना चाहिए four by three pi R dash cube. समझ में आ गई बात? तो आर डैश क्यूब क्लियर है ना बच्चे? आर डैश क्यूब अगर हम इसको हटाते हैं यहां से, तो ये देखो क्यूब समझ गया हो गया थोड़ा बहुत, थ्री से कट करेंगे टू आएगा, फोर पाई से पाई कैंसिल हो गया तो ये एट आएगा। तो R cube by eight is equal to R dash cube, तो R dash is equal to कितना आ गया, आर बाई टू। बस अब आप इसी की वैल्यू पुट कर दीजिए, तो कितना आएगा, two by five M R dash का स्क्वायर। तो आर डैश कितना है, तो आर स्क्वायर और बाई कितना आएगा बच्चे, फोर, कट कर दो तो यहां आएगा टू, और इतने की वैल्यू कितनी है बच्चे, आई है। अरे शुरू में यही तो आई दिया था, M R square by two, तो मतलब कितना आया, आई डैश जो आया वो आया आई अपॉन फाइव। तो मीन्स ये आपका आंसर हो गया। तो कौन सा सही है बच्चे आंसर आपका, फर्स्ट। तो first is your right answer, ठीक। नेक्स्ट आ जाते हैं बच्चे, अगला है two identical long conducting wires A O B C O D are placed at right angle to each other, ठीक है, with one above other such that O is their common point for the two. The wires carry I1 and I2 current respectively, ठीक है। तो point P is lying at distance D from O along a direction perpendicular to the plane, मतलब जो प्लेन है उस प्लेन से परपेंडिकुलर डिस्टेंस D पर। समझ में आ गई बात बच्चे? जैसे ये आपका प्लेन है बच्चे, ठीक है, तो इस प्लेन से यहां पर डी डिस्टेंस पर दोनों वायर से, ठीक है, बात समझना, ये हवा में है, ठीक है, तो ऐसे समझो, तो यहां तो इस वायर से भी डिस्टेंस डी है, फिर इस, इस वायर से भी है। लेकिन अब कंडीशन देखो, जैसे इसमें आई ऐसे जा रहा हो, मींस डॉट मींस समझ जाओ कहां जा रहा है, इसमें आई जा रहा हो, तो इसकी वजह से जो आई आएगा, देखो थंब, पुट योर थंब, तो मींस क्या होगा, इस साइड ऐसे, तो ये, तो ये क्या अगर बच्चे इन आ रहा है, ठीक, ऐसे इनवर्ड, और इसका देखो तो किधर जा रहा है, इस साइड, तो एक का इन और एक का इस साइड, मींस कुछ ऐसे बन रहा है, ठीक है, दोनों का बी। और अगर एक का मान लो बच्चे बी वन है और एक का मान लो बी टू है, तो दोनों का रिजल्टेंट कितना आएगा, अंडर रूट, समझ में आई बात, ऐसे एक वायर है, एक वायर ऐसे सपोज करो, मीन्स ऐसे समझो, एक ऐसे जा रहा है, एक ऐसे जा रहा है, तो एक में करंट मान लो अप जा रहा हो और हमें यहां कहीं बताना हो, तो इसकी वजह से जब पुट करोगे तो देखो इस साइड जा रहा है, ठीक है, और जो इस साइड करंट जा रहा है उसकी वजह से कहां जा रहा है, डाउन, तो एक डाउन आया और एक इधर आया, तो यही निकालना है हम लोग, ठीक, एक का बी वन है, एक का बी टू है। 90 डिग्री पे क्या होता है बच्चे, अंडर रूट बी वन का स्क्वायर प्लस बी टू का स्क्वायर, यही होता है रिजल्टेंट निकालने का, B one square plus B two square. तो बी वन और बी टू में बाकी चीजें कॉमन है अगर ध्यान से देखो, क्योंकि डिस्टेंस भी डी सेम है, अंतर है तो आई वन और आई टू का। तो जब भी कभी कॉमन रहे, बी का फार्मूला होता है हमें पता है म्यू नॉट वायर की वजह से टू पाई आई बाई आर, यही होता है। तो इस ध्यान दो, इसमें आई को छोड़ के बाकी सारा कॉमन है, मींस कांस्टेंट है। तो इसका मतलब क्या आ रहा है बच्चे, इतनी चीजें हम बाहर पहले ले सकते हैं। तो कितना आ गया, mu naught upon two pi I, I sorry I तो, अ, अलग अलग है, टू पाई आर कितना है बच्चे डी, तो mu naught upon two pi D. I कितना हो जाएगा बच्चे, अंदर बचेगा आई वन का स्क्वायर प्लस आई टू का स्क्वायर का होल पावर वन बाई टू। तो राइट कौन सा है बच्चे इसमें, अ, mu naught upon two pi D I one का स्क्वायर, हाँ सही है बच्चे, तो ये वाला आपका राइट आंसर हो गया, ठीक है। तो ये आपका राइट आंसर, फोर्थ इसका राइट आंसर है, ठीक है। नेक्स्ट आ जाते हैं बच्चे, 42 के बाद 43 आते हैं। A proton wa-, carrying 1 milli electron volt kinetic energy is moving in a circle path of radius r in uniform magnetic field. What should be the energy of an alpha particle to describe the circle of same radius? अब बताओ बच्चे, काइनेटिक एनर्जी और रेडियस का क्या रिलेशन है? R is equal to होता है M B, uh, M B by Q B, ठीक है, यही पढ़ा होगा बच्चे, R is equal to M B by Q B, यही होगा भाई, यही तो आता है, M B square by R is equal to Q B B, ठीक है। तो देन क्या होता है बच्चे, वी से वी, अच्छा वी इज इक्वल टू होता है, सॉरी बच्चे, तो वी से वी कैंसिल हो गया, तो आर इधर आएगा, हाँ सही तो बोल रहा था यार, तो ये आर इधर आ गया बच्चे, तो आर इज इक्वल टू कितना आ गया, M B by Q B आ गया, सही है ना, तो R is equal to M B by Q B आ गया, ठीक। तो आर हमसे कह रहा सेम आएगा, लेकिन काइनेटिक एनर्जी के टर्म में बात कर रहा है, तो वी एम बी की जगह पे हम क्या लिख सकते हैं बच्चे, एम बी की जगह लिख सकते हैं अंडर रूट टू एम के और अपॉन क्या है बच्चे, क्यू बी, ठीक है। तो ये फार्मूला लगेगा। तो अगर हम इस फार्मूले को लगा रहे हैं और आर सेम रख रहे हैं, आर सेम रख रहे हैं और काइनेटिक एनर्जी आपसे पूछ रहा है, तो चलिए देखते हैं, सॉल्व करते हैं बच्चे। तो under root two M alpha K alpha और अपॉन क्यू अल्फा बी, ठीक है, बाकी चीजें सेम है बच्चे, is equal to under root two M proton K proton upon Q proton B, सही है। बी से बी कैंसिल हो गया बच्चे, टू से टू कैंसिल हो गया, ठीक है। अब बाकी वैल्यूज को पुट करते हैं हम लोग, ठीक है। तो अगर हम वैल्यूज को पुट करते हैं, अगर हम दोनों साइड वैल्यूज को पुट करें तो देन हमारा क्या आएगा, एम अल्फा क्या होता है, फोर टाइम्स एम पी होता है, तो फोर एम पी के अल्फा अपॉन रूट का है बच्चे, ठीक है। और यहां लिख सकते हैं टू टाइम्स ऑफ क्यू पी, क्योंकि क्यू अल्फा पर टू टाइम्स का चार्ज होता है, is equal to Root M P K P, ठीक है, अपॉन क्यू पी, क्यू पी से क्यू पी कैंसिल, ठीक है, ये टू और ये फोर क्योंकि बाहर तो यही आएगा बच्चे, तो हमारा आ क्या रहा है, ठीक है, एम पी से एम पी कैंसिल, तो आया क्या बच्चे आपका K alpha is equal to K P आ गया, मतलब कि दोनों की काइनेटिक एनर्जी बच्चे क्या आएगी, सेम आएगी। इसका मतलब इसका कितना था, वन मिली इलेक्ट्रॉन वोल्ट, तो इसका भी कितना जरूरत है, वन मिली इलेक्ट्रॉन वोल्ट, ठीक है, मिलियन मतलब सॉरी मिली बोल दिया बच्चे, वन मिलियन इलेक्ट्रॉन वोल्ट, ठीक। नेक्स्ट आते हैं, the length of a metal wire is L one when the tension in it is T one. कह रहा है कि लेंथ ऐसे है बढ़ जाए, जो भी कुछ है, मान लो पहले मान लो ये थी कितनी, ये पहले थी बच्चे एल, तो ये बाद में कितनी हो जा रही है, एल वन हो जा रही है, तो चेंज इन कितना है बच्चे, चेंज इन जो आ रहा है वो L, L one minus L आ रहा है, ठीक है, कब, जब टेंशन टी वन है। अच्छा ऐसे ही क्या कह रहा है बच्चे, and L two when the tension in it T two. अगली बार क्या हो रहा है बच्चे, जो चेंज इन आ रहा है, एल तो है ही है, जो चेंज इन आ रहा है वो आ रहा है एल टू माइनस एल, कब, जब टेंशन टी टू है, सही बात। तो अब ये तुमसे कह रहा है कि अनिश्चित, जब अगर ना मैं स्ट्रेस किया होता देन क्या होता। अब देखो मटेरियल तो एक ही है, तो वाई तो सेम ही होगा, एरिया इतना ज्यादा चेंज नहीं होता तो ए भी सेम होगा। तो अगर हम यांग मॉडुलस लें तो दोनों का यांग मॉडुलस तो सेम आएगा बच्चे। तो इसका मतलब क्या रहा है, हमें पता है y is equal to F upon A del L और यहाँ एल, यही होता है बच्चे। तो पुट द वैल्यू, सारी वैल्यूज अगर हम पुट करते हैं बच्चे, तो एफ की जगह क्या आ जाएगा बच्चे, टी वन, पहली बार टी वन ए, और यहाँ पर कितना आ रहा है, पहले लेंथ इनिशियल लेंथ एल है, चेंज इन लेंथ है एल वन माइनस एल। ऐसे दूसरी बार लगाओगे बच्चे तो क्या आएगा, टी टू अपॉन यहाँ क्या आएगा बच्चे ए, और यहाँ आएगा एल टू माइनस एल, और यहाँ कितना आएगा एल, सही है, ए से ए कैंसिल, एल से एल कैंसिल, ठीक है। क्रॉस मल्टीप्लाई करें तो T one L two minus T one L is equal to T two L one minus T two L, ठीक है, समझ में आ गया होगा बच्चे। अब इसके बाद इस चीज को आप इस साइड लेके जाओ, क्योंकि हमें पता करना है एल, तो इस चीज को जब हम इस साइड लेके जाएं और इस चीज को हम इस साइड लेके आए, तुम्हारी मर्जी आगे पीछे कुछ भी कर सकते हो, तो इसको ले लें तो कितना आएगा, ये निगेटिव है तो पॉजिटिव हो जाएगा, तो T one minus T two, T one minus T two into L हो जाएगा, और इस साइड ये क्या हो जाएगा, माइनस हो जाएगा, तो ये माइनस होगा कितना, T one L two minus T two L one, ठीक है। तो then L will be T one L two minus T two L one upon T one minus T two, ठीक है। तो ये आपका आंसर हो गया। हाँ ये प्लस माइनस हो सकता है बच्चे, ये इधर ये इधर आपस में चेंज हो सकते हैं, ठीक है। तो आपका आंसर कौन सा है बच्चे, टी टू एल वन, नहीं ये नहीं होगा, ये आपका राइट आंसर हो गया टी टू, हाँ ये वाला, ठीक है। तो ये आपका राइट आंसर हो गया बच्चे, ये आगे पीछे करे जा सकते हैं, टी टू यहाँ होगा तो टी टू यहाँ होगा, टी वन यहाँ है तो टी वन यहाँ होगा, ठीक है, समझ में आ गया होगा। तो ये राइट आंसर हो गया बच्चे आपका, ठीक। नेक्स्ट आ जाते हैं, A body fall from rest for 4 second, तो average speed, average speed is equal to क्या होता है, total distance upon total time. अब 4 सेकंड तक अगर कोई चीज गिर रहा है तो कितना दूर गिरेगा, डिस्टेंस निकाला जा सकता है बच्चे। तो u कितना है बच्चे आपका, 0 है, a कितना है, माइनस टेन है, h आप निकालना है, t दिया है 4 सेकंड, तो आपको पता है कौन सा क्वेश्चन लगे बच्चे, सेकंड। तो s is equal to U T, U T है नहीं, हाफ ए, ए बोले तो 10, देखो दोनों निगेटिव इसलिए प्लस से ले लिया है, ए और टी स्क्वायर, टी स्क्वायर का कितना हो गया 16, तो 2 से कट करोगे बच्चे कितना आएगा इसका 8, मतलब कितना <coughs> 80, तो, <coughs> तो तुमने कितनी हाइट नीचे आए हो, 80 आए हो, 80 मीटर। तो दिस इज योर डिस्टेंस, और टाइम कितना है 4, कट कर लो बच्चे तो कितना आएगा 20 मीटर पर सेकेंड। तो what is your right answer बच्चे, तो ये आपका राइट आंसर है, ठीक है, 45 का ही राइट आंसर है। नेक्स्ट आ जाते हैं बच्चे, the stress versus strain graph for wire of two material A and B are as shown in the figure, Y A and Y B आपका वैल्यू दिया हुआ है। तो क्या पढ़ा बच्चे, stress upon strain is equal to Y is equal to stress upon strain, यही होता है बच्चे। तो स्ट्रेस अपॉन स्ट्रेन ऐसे ही कुछ होगा, तो जिसका एंगल ज्यादा, जिसका एंगल ज्यादा होगा उसका यांग मॉडुला ज्यादा होगा, और जिसका एंगल कम होगा उसका कम होगा। तो 60 किसका है, ए का। तो इसका मतलब क्या है बच्चे समझ में आ रहा है कि tan 60, tan 60 किसका है बच्चे, वाई ए का है, और tan 30 किसका है बच्चे, वाई बी का है। तो क्या पूछा क्या है, आ, किसके बराबर होंगे, ठीक है, तो इक्वल टू पूछा है, मींस कौन किसके इक्वल होगा। तो इसकी वैल्यू कितनी है बच्चे, इसकी वैल्यू है रूट थ्री, और इसको देखोगे तो ये है वन बाई रूट थ्री, ठीक है। तो अब अगर हम ध्यान से देखें वाई बी को, तो अगर हम इसको यहाँ पर मल्टीप्लाई करें बच्चे, ठीक है, इसको अगर हम मल्टीप्लाई करें, मीन्स ऐसा सोचें क्या आ रहा है, कैसे क्या आ रहा है, या दोनों एक काम कर सकते हो, दोनों का रेशियो आप ले लो, तो दोनों का रेशियो लोगे तो Y A upon Y B is equal to, देखो वो root three upon one by root three तो ऊपर जाएगा तो थ्री हो जाएगा, तो वाई ए मस्ट बी हो जाएगा थ्री वाई बी, ठीक है। तो आपका राइट आंसर कौन सा हो गया बच्चे, Y A is equal to three Y B, तो ये आपका राइट आंसर हो गया। समझ में आ गया होगा बच्चे। नेक्स्ट आते हैं, spherical <coughs> ball of radius something है, डेंसिटी दी है, fall freely under gravity through a distance h before entering a tank of water. If after entering the water the velocity of ball does not change, find h. तो viscosity of water is something दिया है, तो ये तुम्हें बताना है। क्या कह रहा है, स्फेरिकल बॉल ऑफ इतना है, डेंसिटी इतना है, ठीक है, fall freely under gravity through a distance h before entering कहां बच्चे, a tank of water. If after entering the water the velocity of the Ball does not change, इसका मतलब उसमें जब जाता है तो वो टर्मिनल वेलोसिटी को पा लेता है, सही है ना। मतलब उसका जो वेलोसिटी जो एच हाइट चलने के बाद मिला है that is your terminal velocity, ठीक है। तो विस्कोसिटी दिया है तो पूछा क्या, if velocity of the ball does not find H, तो उस एच की वैल्यू को तुम्हें बताना है। तो तुम्हें पता है बच्चे ना कि किसी हाइट से अगर आप गिर रहे होगे तो आपका एमजीएच ही आपका हाफ एम वी स्क्वायर होगा, एम से एम कैंसिल हो गया, तो मतलब टू जी एच जो रूट है दैट इज योर वी, और यही कह रहे हो ये टर्मिनल वेलोसिटी है, तो इसका मतलब क्या है कि जो रूट टू जी एच है वो that is equal to the two by nine eta into two by nine, two by nine eta into होता है बच्चे आर स्क्वायर, और यहां पर होता है rho minus sigma into g, यही है बच्चे फार्मूला। तो हमसे बस यही एच पूछ रहा है, तो पुट द ऑल वैल्यूज, फिर देन आफ्टर हमें सॉल्व करना है बच्चे। तो चलिए पुट करते हैं सारी वैल्यूज को। तो यहां पर देखो ये रूट लगा है, तो इधर जाएगा तो बच्चे क्या हो जाएगा, स्क्वायर हो जाएगा। तो स्क्वायर करते हैं तो कितना आएगा, फोर अपॉन यहां आएगा बच्चे एट्टी वन, और यहां आएगा इंटू ईटा स्क्वायर, और यहां आएगा आर दी पावर फोर, यहां आएगा rho minus sigma whole square, ठीक है। और जी का वैल्यू कितना हो जाएगा बच्चे, जी स्क्वायर हो जाएगा, ठीक है। तो यहां पर आएगा टू जी एच, टू से कट करोगे बच्चे यहाँ टू आएगा, जी से एक जी आपका कैंसिल हो जाएगा, और h is equal to अब वैल्यू पुट करनी है, तो two into R the power four, तो रेडियस दी है बच्चे, तो आर दी पावर फोर मतलब थ्री का पावर फोर करोगे बच्चे एट्टी वन आएगा, into ten the power minus four करोगे तो सिक्सटीन आएगा, समझ में आ रहा होगा। बाई एट्टी वन है, ईटा का स्क्वायर, ईटा कहाँ है बच्चे, तो ईटा विस्कोसिटी ऑफ वाटर दिया गया है, कितना दिया है, nine point eight into ten power minus six दिया है, तो nine point eight into nine point eight into ten the power minus six दिया है, तो माइनस ट्वेल्व हो जाएगा, ठीक है। Into rho minus sigma, rho की वैल्यू क्या है बच्चे, जो मटेरियल उसकी डेंसिटी, तो इसकी डेंसिटी बच्चे टेन दी पावर फोर है, और इसकी कितनी होती है बच्चे, टेन दी पावर थ्री होती है, ठीक है, समझ पा रहे हो बच्चे। तो इसका कितना हो गया बच्चे, इसका हो गया दस हजार मीन्स एक हजार, मीन्स नौ हजार के आसपास हो जाएगा, ठीक है, आ रहा होगा समझ बच्चे। तो इतना हो गया, फिर, अ, throw a distance H before, ठीक है, तो समझ में आ रहा होगा। तो अब इसका क्या करना है, स्क्वायर करना है, ठीक, और इनटू जी, जी की वैल्यू कितनी है बच्चे, नाइन पॉइंट एट है, आ रहा है सबको। तो अब देखो ध्यान से, इक्यासी से इक्यासी कैंसिल, नाइन पॉइंट एट से नाइन पॉइंट एट कैंसिल हो गया, ठीक है। और देन आफ्टर अभी हम सॉल्व करते हैं अगर, तो कितना आ रहा है, इसको नियर अबाउट बच्चे दस ही समझो, दस के आसपास ही समझो आप। तो ये दस है, तो ये टेन पावर माइनस ट्वेल्व, तो एक आया मीन्स और कम कर दो तो इलेवन हो जाएगा, तो ये इलेवन ऊपर जाएगा तो टेन दी पावर इलेवन है बच्चे, ठीक है ना, ऊपर जाएगा तो माइनस सिक्सटीन और प्लस इलेवन हो जाएगा, ठीक है। और इसको अगर हम, हम सॉल्व करते हैं नीचे कुछ नहीं बचा है, 10 हमने मान लिया है, तो 81 और 2 जा, 81 2 जा कितना आएगा, one six, one six two आ जाएगा, ठीक है। इसका अगर हम करेंगे इसका तो 9 का कितना, कितना कैरी कर जाएगा, 0 3 3 6, ठीक है, 3 3 6। बात समझ पाए क्या किया मैंने, 3 का करेंगे भाई, इसका स्क्वायर करेंगे, 3 3 कितना हो गया, 6 हो गया, और ये 81 और 2 जा, तो 81 2 जा इतना आएगा, ठीक है। तो सेट कर लो 1 2 3 4 5 6, ठीक है। तो कितना आ रहा है, तो इतना भी नहीं सेट करना, मीन्स 11 है, ये कितना करें 5 माइनस 5, तो 1 2 3 4 5, तो 5 कैंसिल कर लो, ये खत्म काम से, ठीक है। कितना है 1620, 1620, तो मतलब 3 प्लेस पर अगर यहाँ रखें तो इंटू टेन दी पावर 3 आएगा। तो मीन्स ये पहला आपका ऑप्शन सही हो गया बच्चे, 1.620 इंटू टेन दी पावर 3, ठीक है। तो ये आपका राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है बच्चे, क्लियर हो गया होगा, ठीक है। नेक्स्ट आते हैं बच्चे अगला, तो ये इसका राइट आंसर है। नेक्स्ट आ जाते हैं बच्चे, Uh, PB diagram was obtained from state 1 to 2 when a given mass of a gas is subjected to temperature changes. क्या कह रहा है बच्चे, डायग्राम दिया गया है, mass of a gas is subjected to temperature changes, temperature change हो रहा है during the process the gas is. पहले तो ये देख के बताओ बच्चे, आप ना क्या करते हो, आप यहाँ जब चेक करते हो तो यहाँ चेक करोगे देखो टू पी वन और यहाँ बी नॉट, तो कितना आ रहा है two P naught V naught, और यहाँ चेक करो तो आपका भी यहाँ फिर B naught two P naught V naught आ रहा है। यहाँ की वैल्यू और यहाँ की वैल्यू सेम है, तो हमें लगता है आइसोथर्मल प्रोसेस है। बच्चे आइसोथर्मल प्रोसेस में PB is equal to constant होता है, तो PB inversely proportional to V, उसका ग्राफ आपका ऐसा कुछ होता है। यहाँ जो आपने गलतियां की होंगी बच्चे यही हुआ होगा, तो ध्यान समझे रहो कि कभी ऐसा नहीं होता, इस टाइप का ग्राफ होता है। तो अगर ये ग्राफ बच्चे ऐसा कुछ है, ऐसा ना हो कि ऐसा ग्राफ है, इसका मतलब क्या समझ में आ रहा है बच्चे कि बीच में, बीच में ऐसा एक टाइम आएगा कि मतलब ये देखो ध्यान से, यहाँ का जो टेम्परेचर अगर आइसोथर्मल होता तो यहाँ का टेम्परेचर देखो कम होना होता है, समझ आ रहा है बात बच्चे, यहाँ का वो तो कहने का सेंस क्या आ रहा है बच्चे आपका कि बीच में एक ऐसा पॉइंट आएगा मिड पॉइंट जहाँ पर एनर्जी आपकी बढ़ेगी, मतलब इधर से जब इधर बढ़ोगे तो बीच में एक ऐसा पॉइंट आएगा जहाँ पर एनर्जी बढ़ेगा। क्यों बढ़ेगा? अगर इसको मान लो बच्चे बीच में हम मान रहे हैं, यहाँ, यहाँ मान रहे हैं बी नॉट, बी, बी नॉट और टू बी नॉट, तो हम इसको three B naught by two माने और यहाँ पर हम लोग three P naught by two माने, तो इसको अगर हम मल्टीप्लाई करते हैं इन दोनों को तो nine by four P naught V naught आएगा, जो कि टू पॉइंट कितना आएगा बच्चे, two five P naught V naught आएगा। समझ में आ रही बात? इसका मतलब मिड पे एक ऐसा दिख रहा है जहाँ पर इस एनर्जी से भी ये एनर्जी ज्यादा हो रही है, इसका मतलब यहाँ पर टेम्परेचर राइज करेगा, तो मतलब यहाँ से यहाँ तक बढ़ा और यहाँ से यहाँ तक घटा। सेम यहाँ से भी वही प्रोसेस होता। तो कौन सा सही है बच्चे यहाँ पर? आ, हीटेड इन द बिगिनिंग, पहले बढ़ा and cool towards the end, तो ये आपका राइट आंसर हो जाएगा बच्चे। ठीक, नेक्स्ट आ जाते हैं।
द आरएमएस स्पीड, आपको आरएमएस स्पीड बतानी है इनकी, तो सिंपल सा नाम से याद कर लो, आरएमएस। physics में हर काम उल्टा उल्टा पढ़ो, ये, ये आरएमएस, एस का मतलब रूट मीन स्क्वायर। तो पहला काम बच्चे आपको करना होता है स्क्वायर, फिर आपको लेना होता है बच्चे मीन, फिर आप उसका लेना होता है रूट, ठीक है। तो जो दिया है सबका कर लीजिए स्क्वायर, तो सिक्स का square, four square, two square, zero square plus <coughs> minus two मतलब वही टू का स्क्वायर, ठीक है, प्लस फोर का स्क्वायर और प्लस सिक्स का स्क्वायर बच्चे, समझ में आ गई बात इतनी। अब इसका हमें लेना है मीन, मीन कैसे लेंगे, काउंट कर लीजिए, तीन तीन छह एक सात, ये मीन हो गया। देन आफ्टर आप इसका ले लीजिए रूट, तो कि इसका कितना आएगा बच्चे थर्टी सिक्स, इसका कितना आएगा सिक्सटीन, इसका कितना आएगा फोर, ठीक है। अगेन सेम वैल्यूज रिपीट हो रही तो हम यहाँ इंटू टू कर सकते हैं और बाई सेवन कर सकते हैं बच्चे। ये देखो इतना सम करोगे कितना हो जाएगा सिक्सटीन फोर कितना हो जाएगा ट्वेंटी, थर्टी सिक्स ऐड करो फिफ्टी सिक्स, फिफ्टी सिक्स टू जा वन हंड्रेड ट्वेल्व और बाई सेवन, तो सेवन को अगर हम करें तो सोलह सत्ते एक सौ बारह में सिक्सटीन सेवन जा वन वन टू, तो यहाँ आएगा रूट सिक्सटीन, तो बाहर कितना आया बच्चे फोर, तो आपका आंसर कितना आ रहा है बच्चे फोर आ रहा है, तो ये आपका राइट आंसर है, ठीक है। नेक्स्ट आ जाते हैं बच्चे, लास्ट वन है, a cube at temperature zero degree C is compressed equally from all sides by an external pressure P, by what amount should it temperature to raise to bring it back to its size। मतलब कॉम्प्रेस करने के बाद जितना कम हुआ है टेम्परेचर बढ़ा दो जिससे फिर से पहले जैसा हो जाए, ठीक है, यही पूछ रहा है। तो आप बताओ आपका बल्क मॉडुलस, हालाँकि यहाँ कॉम्प्रेसिबिलिटी की बात कर, लेकिन बल्क मॉडुलस इक्वल टू क्या पड़ा है P B upon del V, ठीक है, और तो कॉम्प्रेसिबिलिटी इज इक्वल टू होता है डेल वी और बाई पी बी होता है, ठीक है। तो डेल वी की कह रहा है कि डेल वी जो भी चेंज आया है उसको कह रहा है कि कॉम्प्रे टेम्परेचर बढ़ा दो, तो हमें पता है del V is equal to होता है बी गामा डेल टी होता है, तो बस ए पुट करना था, तो बी गामा डेल टी और यहां पर के और यहां पर बच्चे पी बी, वी से वी कैंसिल, हमसे डेल टी पूछा है तो del T is equal to हो गया के पी, अरे भाई के पी और अपॉन क्या आ गया बच्चे गामा, ठीक है। गामा की वैल्यू कितनी होती है बच्चे, सही किया गया है ना बच्चे, हाँ तो इतना है, तो गामा कितनी होती है बच्चे थ्री अल्फा, हालाँकि कोई मैच ही नहीं कर रहा बच्चे, फिर से देख ले रहे हैं क्या दिक्कत आ रही है, ठीक है, जो भी है बच्चे जैसा भी है, हाँ थ्री के अल्फा है, एक मिनट फिर से कर ले रहे हैं, अच्छा उल्टा लिख लिया क्या, एक मिनट, उल्टा आ, उल्टा तो नहीं हुआ है बच्चे, तो डेल वी की जगह पी गामा डेल टी, ठीक है, पी बी, ठीक है, बी से बी कैंसिल, ठीक है, बी पी यहाँ गया, गामा नीचे आ रहा है, ठीक है, तो गामा का थ्री अल्फा सही तो है यार, फिर से देख लें, कोई नहीं, हाँ मैच नहीं कर रहा तो देखो, तो हमारा क्या होता है बच्चे, स्ट्रेस अपॉन स्ट्रेन होता है, तो स्ट्रेन क्या हो गया, प्रेशर हो गया, और स्ट्रेन डेल वी और बाई वी, वी ऊपर गया, this is your bulk modulus, उलट दो तो कॉम्प्रेसिबिलिटी वन बाई वी को कहते हो, तो डेल वी और बाई कितना आ गया बच्चे, पी बी, तो डेल वी को हमें क्या कर रहा है, चेंज करने को बोल रहा है, तो के पी बी है बच्चे इज इक्वल टू, तो के पी और पी बाई के आ रहा है आपका आंसर बच्चे, तो कोई नहीं, जो भी है, जो भी है बच्चे, ठीक है, जो भी आ रहा होगा बच्चे, तो ये आपका आंसर मीन्स तरीका यही है बच्चे। तो v को हम लिख सकते हैं क्या, v गामा डेल टी, ठीक है ना, तो v से v कैंसिल हो रहा है तो गामा नीचे आ रहा है, तो थ्री अल्फा तो नीचे आना चाहिए था बच्चे, लेकिन यहाँ कैसे क्या कर रहे हैं पता नहीं, ठीक है, समझ में आ गया होगा, ठीक है। और कोई क्वेरी रहती, कोई डाउट रहता है बच्चे तो आप पूछ लेना, ठीक है, कहीं से भी कैसे भी अगर दिक्कत आ रही होगी बच्चे, ठीक है, तो डाउट होगा या कोई क्वेरी, कल आपके लिए बिल्कुल पूरे दिन हम लोग खाली रहेंगे, ठीक है, तो जैसे भी रहता है जहां भी रहता है तो आप पूछ लीजिएगा, ठीक है बच्चे, कोई डाउट हो कोई क्वेरी होगा, ठीक है। तो अभी तो ये तो ऑफलाइन चल रहा है बच्चे, मैं सॉरी मतलब आपका रिकॉर्डेड वीडियो जाने वाला है, ठीक है। अगर हम उसको थोड़ा सा और चेंजेस के तरीके से अगर कर ले, देख लेते हैं बच्चे, और अब मेरे को अकॉर्डिंग तो यही लग रहा है, ठीक है, कुछ और खुरापात करना चाह रहे कर सकते हैं हम लोग, जैसे del V is equal to होता है वी गामा डेल टी, ठीक है। तो चलो अगर हम डेल वी यहां से ले आए इसके टर्म पर, तो डेल वी की जगह हो जाएगा के पी बी, तो वही तो हो रहा है बच्चे, तो ऐसा ही कुछ हो रहा है, ठीक है, कोई नहीं, जो भी आ रहा होगा बच्चे समझ गए होगे। एक मिनट बच्चे, क्या निकालना है बच्चे, ओके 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 बच्चे, यहाँ पर चीजें की क्या गई हैं, ठीक है, कोई नहीं, बल्क मॉडुलस के टर्म पे लाना है बच्चे, के यहाँ बल्क मॉडुलस, ठीक है, सही तो है बच्चे फिर, ठीक है, तो सही लगा रहे हो आप। एक मिनट, हमने उल्टा लिया हुआ है, ठीक है, तो मीन्स वैल्यूज अगर ध्यान से देखो तो बी हम लोगों ने लिया है, तो इन्होंने के को, के हालांकि हम लोग के कंप्रेसिबिलिटी को कहते हैं, तो इन्होंने बल्क मॉडुलस ले लिया, ठीक है, तो कोई नहीं, तो इसको क्या करोगे बच्चे, बस पलटना था, ठीक है, तो हम लोगों ने कंप्रेसिबिलिटी के टर्म पे, तो ये क्या बोल रहे हैं बच्चे, बल्क मॉडुलस को के कह रहे हैं, ठीक है, तो के इज इक्वल टू के इज इक्वल टू होता है बच्चे बल्क मॉडुलस के टर्म पे लगा रहे हैं, ठीक है। तो के इज इक्वल टू होता है P V upon del V, ठीक है। तो ये बोल रहा है, तो समझ गया होगा यार, सही आया था आंसर, सही आया था, ठीक है। तो उसमें बस चेंजेस उन्होंने करे हैं, तो के का आपका चक्कर है, तो के is equal to P B by del V है बच्चे, तो डेल वी की जगह हम लिख सकते हैं पी बी और यहाँ बी गामा डेल टी लिख सकते हैं, और ये के है बच्चे, ठीक है, समझ गया होगा, पिछला बस सही लगा था वो भी, ठीक है। तो गामा है बच्चे, तो वी से वी कैंसिल, ठीक है। तो गामा इज इक्वल टू कितना आ जाएगा, गामा इधर जाएगा तो P upon, sorry del T हमें चाहिए था, तो P upon P upon K gamma is equal to del T, ठीक है। तो P अपॉन के गामा का मतलब थ्री अल्फा, तो ये हो जाएगा, ठीक है। तो इन्होंने बस केवल अपने टर्म से यहाँ पर ही लाया, मीन्स इधर उधर, पिछला वाला क्वेश्चन सही था, इस आंसर सही था, वो कॉम्प्रेसिबिलिटी के टर्म पे था और ये आपका बल्क मॉडुलस के टर्म पे है। क्लियर हो गया होगा, ठीक है। डाउट होगा, क्वेश्चन होगा, क्वेरीज होंगे, बिल्कुल डालना, ठीक है, आ, जो भी कुछ होगा, क्लियर हो गया होगा। ओके बच्चे, क्लोज कर रहे हैं, कल फिर मिलते हैं आप लोगों से, ठीक, गुड नाइट।